Hello student, so welcome to the lecture. अब हम अपने पास जो शुरू करने जा रहे हैं बेटा चैप्टर, उसका नाम आ रहा है Investment Accounts. तो हम अपने पास एक नए चैप्टर से शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम मैं कह रहा हूं Investment Accounts है, और ये बहुत ही एक आसान चैप्टर्स में से एक है, बहुत ही इजी चैप्टर है and examination point of view से भी आपके पास इंपॉर्टेंट रहता है बिकॉज क्वेश्चन आपके पास जनरली इस चैप्टर से हमेशा आता है, ठीक है ना। नाउ चैप्टर बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है बेटा, चैप्टर जो है छोटा है, बट ऑब्वियसली हमें कॉन्सेप्ट को कुछ सीखना है यहाँ पर, जिसको हम जैसे ही सीख जाएंगे तो हमारे लिए चैप्टर और ज्यादा आसान हो जाता है। तो सिंस पहला लेक्चर है तो हमारे लिए कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि भाई अल्टीमेटली क्या होते हैं इन्वेस्टमेंट अकाउंट, investment क्या होती है, वो सारी बातचीत हम इस लेक्चर के अंदर अपने पास करेंगे स्टूडेंट। नाउ इसके लिए investment के लिए basically there is a governing accounting standard, that is accounting standard number 13, जिसे हम अलग से अपने पास जरूर करते हैं। वहां पे हम थ्योरेटिकल प्रोविजंस को अपने पास सीखते हैं। यहां पर मैं आप लोगों को, हम अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करते हुए अपने प्रैक्टिकल चीजों को यहाँ इस चैप्टर के अंदर सीखेंगे। अलग से जाके मैं एएसबी जब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कराऊंगा तो वहां पे भी इसको कराऊंगा, so don't worry about that. यहाँ पे हम अपने पास बात करने जा रहे हैं अबाउट द investment. सबसे पहला सवाल ये उठता है, हम अकाउंटिंग तो बेटा बाद में करेंगे, सबसे पहले ये सवाल उठता है कि investment होती क्या है, what exactly is meant by the term investment. बेटा investment के लिए जो डिफाइन किया गया वो सिंपली कहते हैं हम लोग, इन्वेस्टमेंट्स क्या है आपके पास, these are the assets जो हेल्ड है बाय एन एंटरप्राइज फॉर, किस लिए, हमारे लिए ये एक एसेट है। एसेट क्यों है बेटा? Investment का मतलब है कि हमारे पास मान लीजिए सरप्लस फंड्स अवेलेबल है और हमने क्या किया, उस पैसे को कहीं लगा दिया, इन्वेस्ट कर दिया जो हम बोलते हैं, ठीक है ना। और हमारा क्या मकसद है कि ताकि कल को हमें उससे आमदनी होगी, इनकम जनरेट होगी। और इनकम कैसे हो सकती है, अर्निंग इनकम, हमारी क्या इंटेंशन है, इनकम जनरेट होगी by way of dividend, interest, rentals. तो मैं इसे अभी आगे जाके बढ़ाऊंगा। तो डिविडेंड किस बात है, अगर मैंने मान लीजिए किसी दूसरी कंपनी के शेयर्स खरीदे, इक्विटी है चाहे प्रेफरेंस शेयर्स खरीदे, तो मुझे क्या इनकम जनरेट हो रही होगी, डिविडेंड की इनकम जनरेट हो रही होगी। अगर मैंने अगर मान लीजिए किसी के डिबेंचर्स खरीदे या बॉन्ड्स खरीदे, मान लीजिए मेरे पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है वो खरीदी गवर्नमेंट की, तो उसके ऊपर क्या आ रहा होगा, मुझे इंटरेस्ट की इनकम आ रही होगी। सर रेंटल कैसे आएगा बेटा, मान लीजिए आपने कोई है लैंड या बिल्डिंग बेसिकली अपने पास परचेज करी और उसे किराए पे चढ़ा दिया, तो उस केस के अंदर आपको क्या आ रही होगी, रेंटल इनकम आ रही होगी। क्या आ रही होगी, रेंटल इनकम आ रही होगी। या कैपिटल एप्रिसिएशन और other benefits to the investing enterprise. Capital appreciation का मतलब है कि भाई मैंने मान लीजिए लैंड खरीद के रख ली, वो खरीदी 1 लाख की जी, और मैंने उसे अपने पास बोला यार मैंने इसे 10 साल के लिए अपने पास रखूंगा, कल को जाके ना इसकी वैल्यू ना 1 लाख से हो जाएगी 50 लाख रुपए।
तो मैं इसे तब बेच दूंगा, तो वो जो गेन होगा उसे बोलते हैं कैपिटल एप्रिसिएशन। वो रूटीन की इनकम नहीं है कि वो जो एसेट जनरेट करके दे, मैं किराए पे नहीं चढ़ाई, एक तरीके से मैं उसकी वैल्यू बढ़ने का इंतजार कर रहा हूं, तो वो कैपिटल एप्रिसिएशन है, जो कि किसको होगा, इन्वेस्टिंग एंटरप्राइज। इन्वेस्टिंग एंटरप्राइज कौन होता है, जो इन्वेस्टर है बेटा, जो इन्वेस्टर है जिसने इन्वेस्टमेंट करी है। और साथ के साथ ये भी लिखा गया जो एसेट्स आपके पास बेटा स्टॉक इन ट्रेड है वो इन्वेस्टमेंट्स नहीं होती। बेसिकली जिसको आप खरीद रहे बेच रहे हो, जिसमें आप डील कर रहे हो, वो आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं, वो तो स्टॉक है। एंड स्टॉक के लिए अलग से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी लगता है, दैट इज AS2, वो इन्वेंट्री में काउंट होता है। इन्वेस्टमेंट आपके पास अलग चीज है, इन्वेस्टमेंट सिंपली क्या है जो आपने सरप्लस पैसा कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया। तो मैं इन सारे वाले पार्ट पे भी आऊंगा, सो डोंट वरी। अब जैसे मैंने जो आपको कहा डेफिनेशन को नेक्स्ट पेज पे आपके पास मैंने इसे चार्ट के फॉर्म में बना रखा है। तो what are these, these are the assets. बेटा एसेट वैसे क्या होता है, अगर मैं जनरल परिभाषा पूछूं, आ, सर एसेट तो हम बोलते हैं डेटर्स को भी बोल देते हैं, स्टॉक को भी बोल देते हैं, हम यही सुनते हैं फिक्स्ड एसेट को भी बोल देते हैं। But what exactly is asset? Asset is something which is owned by an enterprise, जिसके द्वारा ओन्ड है, कंट्रोल है, और उससे उसको फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट्स ड्राइव होगा, that is known as the asset, ठीक है ना, जिससे आपको फायदा होगा, ठीक है, और आपके द्वारा ओन्ड एंड कंट्रोल्ड है। तो इन्वेस्टमेंट भी तो ऐसे ही हो गया, जो हमारे द्वारा ओन्ड है, हम उसके मालिक है, ठीक है, और हम फ्यूचर में अपने पास इकोनॉमिक बेनिफिट इससे आ रहा होगा, इनकम जनरेट हो रही होगी। तो मान लीजिए अगर हम अपने पास बात करते हैं, जैसे मैंने कहा बेटा कि मान लीजिए मिस्टर ए है जी, अब मिस्टर ए ने एक्स लिमिटेड के शेयर्स खरीदे, मिस्टर ए ने एक्स लिमिटेड के शेयर्स खरीदे, 1000 शेयर्स उसने अपने पास खरीदे। नो बेटा, जो एक्स लिमिटेड है, जो उसकी बैलेंस शीट बन रही होगी, एक्स लिमिटेड की जो बैलेंस शीट बन रही होगी, दिखा रहा टी शेप में, वैसे तो कंपनी की बैलेंस शीट शेड्यूल 3 के हिसाब से बनती है, तो वो यहाँ पे इसे क्या दिखा रही होगी, एज अ शेयर कैपिटल के रूप में। वो तो शेयर कैपिटल के रूप में आ रहा होगा ना, on the equity and liability side हम बोल देते हैं, ठीक है ना। वो तो उसके लिए क्या है आपके पास इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड में होता है कि पैसा लगा रखा है, वो वहां पे ए उसका क्या बन गया, शेयर होल्डर बन गया, उसे हम क्या बोलते थे, शेयर होल्डर बन गया। जो ए है, he is the share holder of X limited, और वो उसकी बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में दिख रहा होगा। पर सवाल ये उठता है, जब ए अपनी बैलेंस शीट बना रहा होगा बेटा, तो ए के लिए क्या है वो, सर ए के लिए वो हमारे पास बेटा आ जाएगा एसेट आ जाएगा। तो उसके लिए इक्विटी लायबिलिटी साइड में दिख रहा है, हमारे लिए क्या हो गया, एसेट हो गया, which is investment in equity shares of X limited. इसने इन्वेस्टमेंट कर रखी है in the shares of X limited. ये इसके लिए क्या हो गया, ए के लिए एसेट हो गया, और इससे कल को से आमदनी जनरेट होगी। देखिए आमदनी जो है एक वो है, जब तक उसने अपने पास इन शेयर्स को रखा हुआ है तब तक उसे डिविडेंड की इनकम आ रही होगी। मान लीजिए उसने डिबेंचर्स खरीदे तो तब तक उसे इंटरेस्ट की इनकम आ रही होगी, पर कल को जब वो उसे बेच देगा तो उसको बेचने पे प्रॉफिट आ रहा होगा। तो आज खरीदा है शेयर पंद्रह रुपए का, कल को शेयर पच्चीस रुपए का हो जाएगा तो प्रॉफिट कमा लेगा ना, तो वो प्रॉफिट आ जाएगा उसको, वो कैपिटल एप्रिसिएशन एक तरीके की जो चीज खरीदी है उसी की वैल्यू में बढ़ावट आ गया आपके पास, ठीक है ना। तो यहां पर अगर हम अपने पास बात करें तभी इसे क्या आ गया, एसेट्स। और जो किस लिए है, for the purpose of earning income. Income कैसे आ रही है बेटा, रेवेन्यू नेचर की इनकम आ रही होगी, जो रूटीन इनकम आप कहते हैं, डिविडेंड की इनकम आ रही होगी। मैंने जैसे कहा किस पे आती है, शेयर्स पे आती है, इक्विटी और प्रेफरेंस जो भी है। इंटरेस्ट की इनकम आ रही होगी डिबेंचर, बॉन्ड, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, जहां पर इंटरेस्ट की इनकम जनरेट होती है वहां पर वो लोग आपके पास कंपनीज है या गवर्नमेंट है वो आपको क्या देगी, इंटरेस्ट देगी आपको, क्योंकि आपके पास उनके डिबेंचर, बॉन्ड, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पड़ी है। और रेंटल की इनकम आ रही होगी किसमें, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी पे। Now what is investment property बेटा, simply investment in land oblique building. Land या बिल्डिंग पे जो इनकम जनरेट होती है बेसिकली वो रेंटल इनकम है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। पर सर ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर मैं लैंड एंड बिल्डिंग में बिजनेस का काम ही कर रहा हूं तो क्या वो यहां पे कवर होगा बेटा? नहीं। हम यहां बोलते हैं जो आपने, जिसमें आप अपने बिजनेस ऑपरेशंस कैरी आउट नहीं कर रहे, अगर आप अपने बिजनेस ऑपरेशंस कैरी आउट कर रहे हो उसके अंदर, बिल्डिंग के अंदर, तो वो तो आपके बेटा फिर फिक्स्ड एसेट्स के अंदर दिख जाता है, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में, जो टेंजिबल एसेट्स आपके पास आए थे। ये हम बात करें जो बिजनेस पर्पस के लिए सब्सटेंशियली इस्तेमाल नहीं हो रहा, आपकी उसकी इंटेंशन ही क्या थी कि आप उसे किराए पे चढ़ाओगे और इनकम आएगी। पर सर दूसरी एक और चीज आती है, क्या कोई और भी ऐसे एसेट्स है जिसको मैं अगर खरीदूं और उससे मेरे को इनकम आ रही हो रेंटल? हाँ बेटा हो सकता है। मान लीजिए आपने मशीनरी खरीदी और मशीनरी को किराए पे चढ़ा दिया तो उससे भी तो इनकम आ रही होगी, क्या वो भी इस ए एस थर्टीन के द्वारा गवर्न होता है बेटा? नहीं, वैसे बता रहा हूं नहीं, क्योंकि उसके लिए ए एस नंबर नाइनटीन आता है लीज का, और वो बेसिकली आपके पास ग्रुप टू में मेनली करा जाता है कि जहां पे हम बात करते हैं ऑपरेटिंग लीज, फाइनेंस लीज, वो अलग होता है। जहां पे हम अदर देन लैंड बिल्डिंग के एसेट्स पे जो इनकम जनरेट हो रही होती है रेंटल, वो आपके पास चीज एक तरीके से आ जाती है। यहां पर मैं आपके पास बात कर रहा हूं कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्या है। अगर मैं इसकी डेफिनेशन भी पढ़ाऊं इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी की, तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी बेटा, investment property is an investment which is in land और building that are not intended to be occupied substantially for use by or in the operations of the investing enterprise। मतलब वो उसके बिजनेस ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहा। तो इन्वेस्टमेंट किसमें करी हुई है, लैंड या बिल्डिंग में, ठीक है। तो ये हमने बात करी यहाँ पे, उस पर रेंटल इनकम आ रही होगी रेवेन्यू नेचर की, और कैपिटल नेचर की इनकम आ गई कैपिटल एप्रिसिएशन इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी पे की। जैसे मैंने कहा खरीदी एक लाख की और दस साल बाद जाके उसे मान लीजिए फिफ्टी लैक्स में बेच रहे हैं, तो वो कैपिटल एप्रिसिएशन आ गई, ठीक है ना। तो ये आपके पास इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन है।
अगली चीज आती है बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ investment. नाउ हम investments को जो क्लासिफाई करते हैं, हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 13 बेटा इसको क्लासिफाई करता है ऑन द बेसिस ऑफ, हम जब बात करते हैं पीरियड ऑफ होल्डिंग पे। पीरियड ऑफ होल्डिंग का मतलब होता है बेटा कि हमारा इंटेंशन क्या है उसे रखने का, मैं उसे कितने समय तक अपने पास रखने जा रहा हूं। तो मैंने मान लीजिए एक्स लिमिटेड के शेयर्स खरीदे। अब जब मैंने एक्स लिमिटेड के शेयर्स खरीदे तो हो सकता है कि मेरी ये इंटेंशन है कि मैं उसे जल्दी बेच दूंगा, और हो सकता है कि मैं उसे लंबे समय तक अपने पास रखूंगा। हो सकता है मैं जल्दी बेच दूं, हो सकता है लंबे, उसकी वजह से उसका अकाउंटिंग करने का तरीका, वैल्यूएशन करने का तरीका बदल जाएगा। तो हमें सबसे पहले समझना है वो समय कितना है और फिर उसके बेस पे उसकी वैल्यूएशन का क्या क्राइटेरिया है। तो हम इसे बेटा दो हिस्सों में बांटते हैं। एक होती है बेटा करंट investment या शॉर्ट टर्म investment, जो थोड़े समय के लिए रखेगा, और वो डिफाइन क्या है, जहां पे इंटेंशन टू होल्ड है अप टू 1 ईयर, मतलब less than equal to 1 year, मतलब जहां पे आपकी ये इंटेंशन है कि आपने जब खरीदा तब से लेके अगले एक साल के अंदर आप इसे रखेंगे, उसके अंदर में बेसिकली बेच देंगे, मतलब within the 1 year of purchase आप उसको सेल कर देंगे, तो वो होगी करंट investment. पर अगर आपकी इंटेंशन उसे एक साल से ज्यादा रखने की है तो बेटा उसे बोल देते नॉन करंट investment या लॉन्ग टर्म investment, जहां पे इंटेंशन एक साल से ज्यादा की है। सर अब इससे फर्क क्या पड़ता है? बेटा फर्क ये पड़ता है, ये अभी छोटी सी आपके पास एग्जांपल लेके बता रहा हूं, आगे तो बहुत डिटेल में हम चीजें इसका जब प्रैक्टिकल आएगा तो बात समझ आएगी आपको। तो इसका फर्क क्या पड़ता है बेटा, आज मैंने अपने पास मान लीजिए शेयर्स खरीदे, अब मैंने जो शेयर खरीदा वो मेरे लिए जो कॉस्ट पर शेयर है, मान लीजिए जो मेरे को कॉस्ट पड़ी शेयर की वो अट्ठारह रुपए पड़ी पर शेयर। देखिए शेयर की फेस वैल्यू अलग हो सकती है, पर मैंने खरीदा अठारह रुपए में है। अब इसमें ऐसा हो सकता है मैंने अगर कंपनी से ही खरीदा है पहली बार में, फिर तो कंपनी ने दस का शेयर अठारह पे दिया, प्रीमियम पे है। बाद में तो शेयर ट्रेड हो रहा होता है बेटा स्टॉक एक्सचेंजेस पे, हम वहां से खरीद रहा होता है इन्वेस्टर, ठीक है ना, तो वहां पे तो भाव ऊपर नीचे होता रहता है, ठीक है। तो मैंने ये शेयर अठारह रुपए पे खरीदा, अब यहां पर ईयर एंड पे बेटा उसकी कुछ मार्केट वैल्यू भी होगी। मार्केट वैल्यू का मतलब आपके पास हो गया बेटा फेयर मार्केट वैल्यू, जिसे हम फेयर वैल्यू भी बोलते थे। तो market value per share year end पे मान लीजिए इकतीस मार्च को, अब इसमें दो केस हो गए, मान लीजिए या तो इसकी मार्केट वैल्यू पच्चीस रुपए है या मान लीजिए इसकी मार्केट वैल्यू पंद्रह रुपए। सर अब बेटा आप इसको किस पे वैल्यू करेंगे डिपेंड करेगा आपकी इंटेंशन क्या है। अगर तो बेटा ये करंट investment है या ये लॉन्ग टर्म investment है जिसे नॉन करंट बोल देते हैं। ये शॉर्ट टर्म आ गई, ये लॉन्ग टर्म आ गई। अब हमारा प्रिंसिपल क्या है? हमारा प्रिंसिपल है माय डियर स्टूडेंट कि अगर वो लॉन्ग टर्म investment नहीं है, करंट investment, तो उसमें वैल्यूएशन एट किस पे करना है? लोअर ऑफ, लोअर दिखाना है किसकी? कॉस्ट या मार्केट वैल्यू और फेयर वैल्यू। तो हमने उसे कम पे दिखाना है, कॉस्ट या market value whichever is lower पे दिखाना है बेटा। Purely on the principle of conservatism बना है। कहता है अगर लगता है कि नुकसान होगा तो नुकसान को तो आज ही प्रोवाइड फॉर कर दो उसे कम पे दिखा के, पर अगर लगता है कि फायदा होना है तो फायदा तो हम तब तक रिकॉर्ड नहीं करते जब तक नहीं होगा। तो इसीलिए यहां पे अगर मैं बात करूं, अगर ये मेरी करंट investment है तो मान लीजिए ये मेरा केस वन था जहां पच्चीस है और ये केस टू है जहां पंद्रह है। तो अब मैं यहां पे क्या करूंगा, अट्ठारह और पच्चीस विच एवर इज लोअर, तो कितने में दिखाऊंगा बेटा, अट्ठारह रुपए पे, क्योंकि यहां पे मेरी मार्केट वैल्यू इसकी पच्चीस रुपए है तो ज्यादा है, तो बेचूंगा तो फायदा होगा। कहता है जब बेचोगे तब फायदा रिकॉर्ड करना ना, आज तो आपके पास पड़ी है नहीं, आज तो ये आपके पास है, आज तो ना बेचिए, आज आपकी खरीद अट्ठारह रुपए की है इसकी और आज ये मार्केट में अगर बेचोगे तो पच्चीस की बिकेगी। तो भाई फायदा मत रिकॉर्ड करो। फायदा कब रिकॉर्ड करेंगे बेटा? प्रूडेंस क्या बोलते हैं हमारे पास कि फायदा तब रिकॉर्ड करो जब आपके पास होगा, रियलाइजेशन कंसेप्ट यही बोलते हैं, ठीक है ना। तो हमारे पास हम अट्ठारह पे ही दिखाएंगे, जब कल को बेचेंगे तो हो सकता है उस समय पच्चीस की बजाय वो चौबीस छब्बीस जो हो जाए, वो जब फायदा होगा तब रिकॉर्ड करेंगे। पर अगले केस में अट्ठारह और पंद्रह विच एवर इज लोअर, कहता है दिखाओ पंद्रह पे, तो यहां पे प्रोवाइड कर दिया आपने लॉस इफेक्टिवली उसे दिखा के कितने रुपए का बेटा, तीन रुपए का। अठारह की है, आज मार्केट में बिकेगी तो पंद्रह की बिकेगी, आज इसका मार्केट वैल्यू पंद्रह है तो आपका तीन का लॉस होगा, और आपने इसे थोड़े दिनों में ही तो बेच देना है, एक साल के अंदर ही तो बेच देना, आपकी इंटेंशन यही तो है, शॉर्ट टर्म की बात हम कर रहे हैं। तो जो नुकसान अगले कुछ महीनों में ही होने वाला है, पता है उस नुकसान का, तो उस नुकसान को आज ही प्रोवाइड फॉर कर लीजिए बेटा। यही तो इन्वेंट्री का प्रिंसिपल होता है, इन्वेंट्री का तो यही बोलते हो, लोअर ऑफ कॉस्ट और net realisable value, NRV word use कर देते हैं, मार्केट वैल्यू एक तरीके से। तो यही कंजर्वेटिज्म ही तो है कि भाई नुकसान है तो नुकसान को प्रोवाइड फॉर कर दो, अगर मार्केट वैल्यू कम है तो नुकसान बनता है तो रिकॉर्ड कर लो कम दिखा के, पर अगर मार्केट वैल्यू ज्यादा है तो फायदे को मत रिकॉर्ड करो, फिर कॉस्ट पे ही दिखाओ। तो ये हमारा है शॉर्ट टर्म वाले का, जो हमारी करंट investment है। पर अगली चीज आती है हमारे पास जो लॉन्ग टर्म investment है, कहता है उसे कॉस्ट पे ही दिखाओ।
Unless there is a permanent decline, unless there is a permanent decline. तो ये क्या चीज होगी बेटा, इसका मतलब ये है कि आपने उसे कॉस्ट पे ही दिखाना है, मतलब कि आपने उसे इररिस्पेक्टिव केस वन है कि केस टू है, आपने बेटा उसे 18 पे ही दिखाना है। मतलब कि जो केस टू में देखो फायदा तो रिकॉर्ड करने की बात ही नहीं आती, वो तो वैसे ही नहीं आती, कंजर्वेटिज्म के अगेंस्ट है, पर नुकसान भी मत रिकॉर्ड करो। पता है क्यों? कहते हैं टेम्परेरी सी चीज है, मार्केट वैल्यू ऊपर नीचे होती रहती है। अब आपकी इंटेंशन है इसे लंबे समय तक रखना, दो साल, तीन साल, पांच साल तक रखना, भाई जरूरी तो होना है आज अगर मार्केट वैल्यू पंद्रह है तो दो तीन साल बाद तक भी उतना ही रहेगा, ऊपर नीचे हो जाएगा, तो जरूरी थोड़ा ना। ये तो मार्केट के जो एक्सचेंज, मार्केट में जो भाव ऊपर नीचे चल रहा है बेटा, भाव का मतलब क्या, जो प्राइस ऊपर नीचे चल रहा है वो टेम्परेरी है एक तरीके का, तो वो तो ऊपर नीचे होता ही रहेगा। अब आपकी इंटेंशन है लंबे समय के रखने के लिए, आज ठीक है पंद्रह पे आ गया, लगता है तीन का नुकसान है, पर होगा थोड़ी ना आपको ये नुकसान, क्योंकि आपने इसे कम से कम मान लो तीन साल चार साल बाद बेचना है, एक साल से ज्यादा की इंटेंशन है ना आपकी, तो उस केस के अंदर भाई कॉस्ट पे ही दिखाओ। क्यों नुकसान रिकॉर्ड करें, क्योंकि पता थोड़ी ना कि ये नुकसान होगा, भाई पता थोड़ी ना है कि ये नुकसान होगा, क्योंकि आपने इसे लंबे समय के लिए रखना है, और ये मार्केट के उतार चढ़ाव तो बेटा कभी भी ज्यादा कम होते रहते हैं प्राइसेस, तो उसकी वजह से ये ना हो कि आप अपना लॉस रिकॉर्ड कर लो जो कि शायद होना ही ना हो, क्योंकि आपकी इंटेंशन लंबे समय के लिए, तो इसे कॉस्ट भी पर छोटी सी एक्सेप्शन डाल दी, जैसे मैंने आपको बोला unless there is a permanent decline. Permanent decline का मतलब क्या, मान लो आपको ये पता चल गया कि जिस कंपनी के आपने शेयर्स खरीदे हैं वो कंपनी को ह्यूज लॉसेज हो रहे हैं, ह्यूज लॉसेज हो रहे हैं, और उसकी वजह से उसका मार्केट में भाव कम हो चुका है, मार्केट में प्राइस कम हो गया, वहां पे नुकसान रिकॉर्ड कर लो। क्यों? क्योंकि वो तो आपके सब परमानेंट नेचर, मतलब वो कंपनी अब आपको नहीं लगता कि रिवाइव कर पाएगी, वो कंपनी अब आपको नहीं लगता कि रिवाइव कर पाएगी दो साल तीन साल के अंदर भी, तो उस केस के अंदर रिकॉर्ड कर लो, ठीक है ना। तो मान लो कि ये जो प्राइस है हमारे पास ये सात रुपए पे पहुंच गया, और ये इसलिए पहुंचा बिकॉज जो है ये परमानेंट नेचर का डिक्लाइन, मतलब ये डिक्लाइन इसलिए हुआ है कि कंपनी को ऐसे लॉसेज हुए, कंपनी एक बहुत बुरे केसेस हार चुकी है अपने, और कंपनी नियर फ्यूचर में अगले तीन चार साल तक रिवाइव नहीं कर पाएगी। मतलब रिवाइव का मतलब क्या है, फिर से शायद उस तरीके से खड़ी ना हो पाए, बिकॉज इसको लॉसेज बहुत भारी मात्रा में हुए हैं और ये इन वजहों से हुए है, नॉर्मल रूटीन के हिसाब से नहीं है। तो वहां पर वहां पर आप इसे अपने पास सात रुपए पे दिखा दो, वहां लॉस बुक कर लो अपने पास एक तरीके का ग्यारह रुपए का, वहां लॉस रिकॉर्ड कर लो ग्यारह रुपए का, क्योंकि ये परमानेंट नेचर का डिक्लाइन है। तो जनरल प्रिंसिपल क्या है कि कॉस्ट पे दिखाओ until unless there is a permanent decline, ठीक है।
सो, यहां पर ये मेरे लिए बताना जरूरी था, और इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन बेटा ए एस थर्टीन में भी करते हैं बड़े डिटेल में, so don't worry about that. तो मेरे को आपको क्या बताना है कि हमने जब इन्वेस्टमेंट्स को क्लासिफाई किया तो हम उसे बेटा क्लासिफाई कर रहे हैं करंट या शॉर्ट टर्म और दूसरा नॉन करंट या लॉन्ग टर्म। अब जो शॉर्ट टर्म है जहां पे इंटेंशन मेरे उसे थोड़े समय के रखने के लिए है तो हम उसे वैल्यू करते हैं एट कॉस्ट और आपके पास market value whichever is lower, lower पे कंजर्वेटिज्म पे बना बिल्कुल प्योरली। और अगर लॉन्ग टर्म है तो कॉस्ट पे दिखाना है, क्योंकि बेटा मार्केट वैल्यू तो ऊपर नीचे होता रहता है, पर अगर परमानेंट नेचर का डिक्लाइन हो, जो गिरावट हुई है वो परमानेंट है, वो दोबारा से नहीं इंक्रीज होगी, उस केस में लॉस रिकॉर्ड कर लो, उस केस में लॉस रिकॉर्ड कर लो। तो ये जो प्रिंसिपल बना है क्या सर प्योरली कंजर्वेटिज्म के बेस पे बना है? यस बेटा, यही तो चीज बता रहा हूं, कंजर्वेटिज्म प्रूडेंस के बेस पे बना है कि अगर नुकसान है तो रिकॉर्ड कर लो, फायदा है तो रिकॉर्ड मत करो, वो जब होगा तब करना, ठीक है ना। अब अगली चीज आती है हमारा जो इस चैप्टर के अंदर प्रैक्टिकली हमने बात करनी है। हम यहाँ पे बेटा इन्वेस्टमेंट्स को क्लासिफाई करने जाते हैं on the basis of income, on the basis of income. हम यहाँ पे उसको प्रैक्टिकली क्लासिफाई करते हैं on the base of income. हम इसे दो हिस्सों में बांटते हैं बेटा, एक होती है फिक्स इनकम बियरिंग स्क्रिप्ट्स या सिक्योरिटीज, जिसे बोलते थे F I B S, fix income bearing scrips या सिक्योरिटीज। ये वो है like debenture, bonds, government securities, जहां पर इंटरेस्ट की आपको बेटा इनकम आ रही है और वो फिक्स है। आपने मान लीजिए किसी कंपनी के डिबेंचर्स खरीदे बेटा, अब डिबेंचर का रेट तो फिक्स है ना, दस परसेंट, बारह परसेंट, आठ परसेंट जो भी है, या बॉन्ड्स वगैरह गवर्नमेंट बॉन्ड्स है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है, तो वहां पे मान लीजिए आपके पास आठ परसेंट इंटरेस्ट है, वो फिक्स है, वो चेंज नहीं होगा, वो तो फिक्स करके दे दिया आपको। तो यहाँ पे जो इनकम आ रही है वो फिक्स इनकम है आपके पास, वेरी नहीं कर रही, वेरी नहीं कर रही, तो इसको हमने बोल दिया फिक्स इनकम बेयरिंग स्क्रिप्ट्स या सिक्योरिटी, मतलब इन पे जो इनकम आ रही है वो फिक्स रेट है इंटरेस्ट का। जबकि दूसरी कौन सी बन गई बेटा, variable income bearing securities, variable income bearing securities या स्क्रिप वीआईबीएस, जिसमें आगे बेटा इक्विटी शेयर्स। अब आपने अगर किसी कंपनी के इक्विटी शेयर्स खरीदे हैं तो वहां पे बेटा जो इनकम आएगी वो कौन सी आएगी, डिविडेंड मिलेगा आपको। अब जो डिविडेंड मिलेगा आपको, बात समझिए बेटा, वो डिविडेंड जो है क्या कंपनी हर साल सेम रेट ऑफ डिविडेंड देती है? भाई पांच परसेंट देना है या दस परसेंट देना, नहीं, ज्यादा प्रॉफिट्स होंगे तो ज्यादा डिविडेंड दे देंगे, कम प्रॉफिट्स होगा तो कम डिविडेंड होगा, प्रॉफिट्स नहीं होगा मे बी डिविडेंड दे ही ना आपको, कंपनी की मर्जी है डिविडेंड देना। तो इसलिए उसको क्या बोल दिया, वेरिएबल इनकम बेयरिंग सिक्योरिटीज, की वेरी करेगी इनकम हर बार, हर बार वेरी करती है। तो हमने इन दोनों के अकाउंटिंग बिल्कुल अलग अलग तरीके से है बेटा जो सीखी जाती है। अभी हमारा अभी हम जो बात करने जा रहे हैं वो अभी हमारे स्टार्टिंग के कुछ लेक्चर्स हमारे बेटा लगेंगे about the fix income bearing securities. और total focus only on the fix income bearing securities. तो हमारा टॉपिक आ रहा है फिक्स इनकम बेयरिंग स्क्रिप्ट्स या सिक्योरिटीज, FIBS जिसे हम बोल देते हैं। और हम यहाँ पे अब कुछ सीखेंगे जर्नल एंट्रीज वगैरह अपने पास बात करेंगे। तो जिसे मैं क्या करता हूं बेटा, आपके सामने हम एक एग्जाम्पल लेता हूं जिससे मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करूंगा। तो मेरे साथ सिर्फ इसको समझना है, ठीक है। आगे जाके मैं जब क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन भी कराऊंगा आगे जाके, तो वहां पर मैं आपके पास फिर से वो एक बेस क्वेश्चन होगा कॉन्सेप्ट को करने के लिए। तो अभी आपको इस एग्जाम्पल को चाहे नोट मत करिए, मेरे साथ सिर्फ आप चीजों को समझो कि मैं आपको जो इस एग्जाम्पल के थ्रू एंट्री समझाने की कोशिश करूंगा कि क्या क्या होती है चीजें हमारे पास इस कॉन्सेप्ट में। तो हमारे पास लेट से जो हमारा बेटा ईयर है, वो ईयर है आपके पास है first April to thirty first of March. Let us से हम हैं मिस्टर ए, जैसे मैं पहले कह रहा था, आपने एक्स लिमिटेड के जो है डिबेंचर्स है बेटा 12% वाले, उनमें investment कर रहे हो आप, जो है 12% डिबेंचर है ये, और इनकी हर डिबेंचर की वैसे जो फेस वैल्यू है वो 100 रुपए है, मतलब 100 रुपए की फेस वैल्यू वाला डिबेंचर है, ठीक है ना। अब क्योंकि इसका रेलेवेंस होगा कि कंपनी जो इंटरेस्ट देती है बेटा वो तो फेस वैल्यू के ऊपर देती है, ठीक है। अब कंपनी वैसे जो आपके पास इंटरेस्ट देती है वो साल में दो बार देती है, थर्टीएथ सितंबर को इंटरेस्ट देती है और एक 31 मार्च को इंटरेस्ट देती है। कंपनी ने अपनी इंटरेस्ट की डेट्स रख दी। सो इंटरेस्ट डेट्स जो है, जैसे मैंने कहा आपके सामने, वो कंपनी ने फिक्स कर रखे बेटा 30 सितंबर और 31 मार्च। कंपनी साल में दो बार इंटरेस्ट देती है, ठीक है। अब let us assume कि मिस्टर ए ने 30 या 31 मई लिख देते, 31 मई को 500 डिबेंचर्स खरीदे at the rate of 98, 500 debentures खरीदे एट द रेट ऑफ 98, ये परचेज करे हैं। और ये जो परचेज करे हम बात करने जा रहे हैं बेटा, मान लीजिए स्टॉक एक्सचेंज से खरीदे। इसमें ना दो चीजें हो सकती है, वैसे बात कर रहा हूं। कंपनी ने सबसे पहली बार इशू करे वो बात अलग है, कंपनी ने सबसे पहली बार इशू किया मैं वो भी आपके पास बता दूंगा। हमें मानते तो मार्केट में आपके पास अब एक बार तो कंपनी इशू कर ही चुके हैं, अब तो मार्केट में ओपनली आपके पास मिल रहे, तो आपने मार्केट में से ये खरीद लिए 500 डिबेंचर एक्स लिमिटेड के कितने पे, 98 पे, 98 पे खरीदे। अब हम बात करने जा रहे हैं कि मिस्टर ए जो है हमारा investor, mister A is investor, वो क्या खरीद रहा है, डिबेंचर्स खरीद रहा है एक्स लिमिटेड के। वो क्या अकाउंटिंग एंट्री डालेगा, वो क्या अकाउंटिंग एंट्री डालेगा बेटा, वो अकाउंटिंग एंट्री डालेगा, सारी लिखी हुई एंट्रीज तो उस पर आ जाऊंगा, डोंट वरी, लिखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, आगे जाके क्वेश्चन भी कराऊंगा। जैसे मैंने कहा बेटा वो एंट्री डालेगा investment in 12% debentures of X limited account debit, और यहां पे 500 डिबेंचर इंटू 98 उसकी कॉस्ट है, तो उसने 500 डिबेंचर के दिए 98 पे, मतलब ये हो गया बेटा 49,000, 500 इंटू 98 के उसे पड़े, और टू बैंक कर देगा भाई, पेमेंट करी तो टू बैंक कर देगा। पर यहां पे एक छोटी सी चीज आ गई बेटा, आपने ये डिबेंचर मान लीजिए मिस्टर बी से खरीदे, मान लो ये आपने जो खरीदे ये बी से खरीदे, फ्रॉम बी खरीदे। अब ये डिबेंचर अप्रैल का महीना और मई का महीना बी के पास थे, बिल्कुल सही, अप्रैल का महीना और मई का महीना बी के पास थे। अब ये ए के पास आ गए। मैं आपसे एक छोटी सी चीज पूछता हूं, कंपनी जब 30 सितंबर को इंटरेस्ट देगी तो क्या वो 2 महीने का इंटरेस्ट बी को देगी और 4 महीने का इंटरेस्ट जून से लेकर सितंबर तक का ए को देगी? क्या कंपनी ऐसा देखेगी कि भाई 2 महीने बी के पास है, 4 महीने ए के पास था, तो क्या इंटरेस्ट ऐसे बांटेगी? नहीं बेटा, कंपनी ऐसा नहीं करती। कंपनी क्या करती है, कंपनी सिंपली ये देखती है कि जिस दिन वो इंटरेस्ट देने जा रही है, मतलब कि 30 सितंबर को, उस दिन ये डिबेंचर्स किसके पास है, मतलब हमारा डिबेंचर होल्डर कौन है, हमारे रिकॉर्ड में किसका नाम लिखा हुआ है उस दिन, और उसको पूरे के पूरे 6 महीने का इंटरेस्ट दे देगी। मैंने क्या बोला, कंपनी क्या करेगी बेटा, जिस दिन इंटरेस्ट की ड्यू डेट आई है उस दिन अपने रजिस्टर को देख रही है, उस दिन अपने रिकॉर्ड्स को देख रही है और देख रही है कौन हमारा डिबेंचर होल्डर है, और उसको पूरे 6 महीने का इंटरेस्ट दे देगी, क्योंकि कंपनी 6-6 महीने करके दे रही है। 3-3 महीने करके होता तो 3 महीने का देती, पूरे साल का होता तो पूरे साल का देती, पर कंपनी ये टुकड़ों में नहीं करती भाई 2 महीने उसके पास से 4 महीने, कंपनी का पूरा इंटरेस्ट उसी दिन एक तरीके से आपके पास अगर वो सारा उसको देती है जिसके पास वो पड़ा है। पर सर फिर तो ये बड़ी प्रॉब्लम की बात होगी, गलत बात नहीं होगी कि भाई 2 महीने बी के पास पड़ा था तो लॉजिकली 2 महीने का इंटरेस्ट तो बी को मिलना चाहिए, ए को तो 4 महीने का मिलना चाहिए। अब जैसे आप हमें बता रहे हो उसके हिसाब से तो अगर 30 सितंबर को कंपनी पूरे 6 महीने का इंटरेस्ट ए को दे देगी तो उस केस में तो ए को फायदा हो गया और बी को नुकसान हो गया। बेटा इसी चीज के लिए, इसी चीज के लिए जब ए बी से ये डिबेंचर खरीदता है 31 मई को खरीद रहा है दो महीने के बाद, तो वो क्या करेगा, ए बी को इतने महीने का इंटरेस्ट, मतलब कि दो महीने का इंटरेस्ट ए बी को दे देगा, इतने महीने का इंटरेस्ट ए बी को दे देगा। बेटा 31 मार्च तक, पिछले साल के 31 मार्च तक का तो इंटरेस्ट सेटल्ड है। अब अगला इंटरेस्ट कंपनी का 30 सितंबर को आना है देखिए, और ए जब खरीद रहा है, जब ए खरीद रहा है तो दो महीने बाद खरीद रहा है, अप्रैल और मई का महीना निकल गया। तो ए और बी जब आपस में परचेज सेल की ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो ए बी को दो महीने का इंटरेस्ट दे देगा। सर ऐसा क्यों देगा? बेटा क्योंकि ए को 30 सितंबर को जाके कंपनी से पूरे छह महीने का इंटरेस्ट मिल जाएगा, ए को कंपनी से पूरे छह महीने का इंटरेस्ट मिल जाएगा, जिससे लॉजिकली उसकी जेब में जो इनकम रही वो तो चार महीने की रही। तो यहाँ पे हम जब परचेज करने जा रहे हैं बेटा, जो आपके पास लास्ट डेट ऑफ इंटरेस्ट है till the your date of transaction, तब तक का ये इंटरेस्ट पे करता है और एंट्री में आ रहा होता है इंटरेस्ट ऑन investment भी डेबिट हो जाएगा। तो ये निकलेगा कैसे? ये निकलेगा बेटा कुछ इस प्रकार से, 500 डिबेंचर है, हर डिबेंचर बेटा 100 रुपए की फेस वैल्यू का है। याद रखिए इंटरेस्ट तो हमेशा फेस वैल्यू पे आएगा। आप 98 में वैसे खरीद रहे हैं पर इंटरेस्ट तो फेस वैल्यू, कोई कंपनी भी इंटरेस्ट किस पे देगी, फेस वैल्यू पे देगी। इनटू रेट ऑफ इंटरेस्ट है 12% और कितने महीने का बेटा, दो महीने का, दो महीने का इंटरेस्ट ये पे करेगा। तो 50,000 इंटू बारह परसेंट डिवाइडेड बाय सिक्स, तो 1000 हो गया बेटा। टू बैंक अकाउंट 50,000। तो ए ने बी को टोटल में पेमेंट कितनी करी बेटा, 49,000। तो बेटा किस चीज की करी, 49,000 तो अपने पास करी फॉर दी डिबेंचर्स, और दो महीने जो उसका इंटरेस्ट का हक बनता था वो उसे पे कर दिया। क्यों? क्योंकि कंपनी बेटा ड्यू डेट पे ए को पूरे छह महीने का इंटरेस्ट देगी, कंपनी ड्यू डेट पे ए को पूरे छह महीने का इंटरेस्ट देगी। वो कैसे मिलेगा, ये एंट्री तो बेटा डली 31 मई को, अब यहां पर 30 सितंबर को ए को इंटरेस्ट मिलेगा और एंट्री आएगी bank account debit to interest on investment. तो ये ए को इंटरेस्ट मिल रहा होगा कंपनी से बेटा 500 डिबेंचर, 100 रुपए की फेस वैल्यू, 12%, कितने महीने का, चार महीने का। नहीं बेटा अगर चार ही महीने का होता फिर तो बात ही खत्म थी।
कंपनी जब भी इंटरेस्ट देती है पूरे पीरियड का देती है, विच इज फॉर सिक्स मंथ्स, और जिसका नाम रिकॉर्ड में होता है उसे दे देते। तभी तो ए और बी ने आपस में इंटरनली सेटलमेंट कर ली थी इस चीज की कि भाई मैं तेरे से दो महीने बाद खरीद रहा हूं, मैं तेरे को दो महीने का ब्याज देता हूं। क्यों? क्योंकि मेरे को अब छह महीने का ब्याज मिल जाएगा। सो थ्री थाउजेंड रुपीज इसे इंटरेस्ट मिल जाएगा, थ्री थाउजेंड रुपीज इसे इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो लॉजिकली आप देखो, ए ने हजार पे इंटरेस्ट दिया और तीन हजार पे इंटरेस्ट मिला, तो उसकी जेब में दो हजार की इनकम आ गई ना, जो कि चार महीने की बनती है उसकी, तो बेटा इनकम चार महीने की बनती है ना, तो उसके पास तो इतने पीरियड के लिए ही रही, विच इज फोर मंथ्स, तो उसकी इनकम वही है जो पीएनएल में उसके हम ईयर एंड पे भेज देंगे लॉजिकली, मतलब आगे भी आएगी, पर अगर यहीं तक बात करूं मैं तो जब वो खरीद रहा है simply from the date of interest till the date of transaction तक हमारे पास ये हमेशा चीज रहेगी, ठीक है। अब सर क्या ए बेच भी सकता है? हाँ जी बेटा, ए बेच भी तो सकता है। तो मान लो मान लो इकतीस जनवरी को, इकतीस जनवरी को ए ने बेटा सेल कर दिए, सेल कर दिए, सारे नहीं, सिर्फ चार सौ डिबेंचर्स बेचे एक सौ तीन पे, एक सौ तीन रुपए पे बेच दिया। आपको दिख रहा है कि एविडेंट है कि फायदा हो रहा है, मतलब अट्ठानवे पे खरीदा था, एक सौ तीन में बेच दिया, तो ये आपके पास बेच दिए। अब इकतीस जनवरी को क्या ट्रांजैक्शन होगी, क्या एंट्री होगी? सर बेच रहा है तो देखिए पैसा आ रहा है, हम कोई चीज बेचते हैं तो अब अब जैसे फिक्स एसेट बेचते तो बैंक टू फिक्स एसेट, ऐसे ही जब investment बेचेंगे तो बैंक टू investment आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, थर्टी फर्स्ट जनवरी को एंट्री डाल रहे होंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, पैसा आ रहा है, to investment in twelve percent debentures of X limited. तो हमने बेटा बेचे पाँच सौ नहीं चार सौ डिबेंचर बेचे पाँच सौ में से एक सौ तीन रुपए में, तो चार सौ इंटू एक सौ तीन में बेचा, चार सौ इंटू एक सौ तीन में बेचा, फोर्टी वन टू हंड्रेड में बेचा, आपने बेच दिए। क्या आपको सिर्फ यही पैसे मिल रहे होंगे? नहीं, आपको बेटा अब क्या और मिलेगा? सर जैसे हमने खरीदने के समय बी को इंटरेस्ट दिया था, वैसे ही जिसको हम बेच रहे हैं वो हमें इंटरेस्ट देगा ना चार महीने का, क्योंकि कल को थर्टी फर्स्ट मार्च को कंपनी से उसे पूरे छह महीने का इंटरेस्ट मिलेगा। तो जैसे हमने खरीदते समय दूसरे को दिया था ब्याज उतने पीरियड का, तो अब हमें भी तो इंटरेस्ट मिलेगा। देखिए थर्टी सितंबर तक का तो मुझे मिल ही चुका है, अब मैंने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी चार महीने और रखे, मेरा हक बनता है, पर मैं जिसको बेच रहा हूं कंपनी तो उसे छह महीने का इंटरेस्ट देगी ना, तो कंपनी उसे इंटरेस्ट देगी, तो वो मेरे को अभी पे कर देगा, क्योंकि कल को तो कंपनी को उससे पूरे छह महीने का मिल जाएगा। अब चार महीने मेरे पास थे तो मैं अपने पास रखूंगा ना, तो मेरे को चार महीने का इंटरेस्ट मिलेगा, तो एंट्री में आ जाएगा टू इंटरेस्ट ऑन investment. तो ये आपके पास बेटा क्या आया, चार सौ डिबेंचर है, सौ रुपए का एक है, तो फेस वैल्यू बारह परसेंट चार महीने, तो ये बना forty thousand into twelve percent into four divide by twelve, sixteen hundred, और ये टोटल हो गया फोर्टी टू एट हंड्रेड। सर देखिए हमने जो चीज खरीदी थी फोर्टी नाइन थाउजेंड में खरीदे थे पाँच सौ, हमने अभी बेचे चार सौ है एक सौ तीन में, तो क्या सर हमें प्रॉफिट लॉस नहीं रिकॉर्ड करना चाहिए? बेटा बिल्कुल करना चाहिए, वही अब करने जा रहे हैं। तो अल्टीमेटली हमारा बेटा प्रॉफिट यहाँ पे आ गया, क्योंकि मैंने इफेक्टिवली देखो चीज खरीदी कितने की थी, नाइनटी एट की खरीदी थी और बेची है एक सौ तीन में। आप यूनिटरी मेथड भी लगा सकते हो, बात वही है, पर हम उतने का ही तो रिकॉर्ड करेंगे ना प्रॉफिट जितने बेचे। तो मैंने चार सौ बेचे, तो मेरे लिए चार सौ की कॉस्ट कितनी है वर्सेस मैंने उसे कितने बेचा। तो अगर मेरी कॉस्ट जो बनती है इफेक्टिवली, जो मेरी कॉस्ट है चार सौ डिबेंचर्स की, वो कितनी है बेटा, मैंने टोटल खरीदे थे फोर्टी, कितने में जी, फोर्टी नाइन थाउजेंड में, फोर्टी नाइन थाउजेंड में मैंने पाँच सौ खरीदे थे, तो चार सौ की कॉस्ट कितनी पड़ी, तो forty nine thousand divide by पाँच सौ इंटू चार सौ, तो वो नाइन्टी एट ही था ना, इंटू चार सौ, थर्टी नाइन टू हंड्रेड। और मैंने सेल कितने में करा, फोर्टी वन टू हंड्रेड में, इंटरेस्ट तो अलग ही है ना, और दो हज़ार का मुझे क्या हो गया बेटा यहाँ पे प्रॉफिट हो गया। तो बेटा एंट्री बन जाएगी investment in twelve percent debentures of X limited, ये प्रॉफिट चला गया पीएनएल में टू पीएनएल अकाउंट। बेसिकली आप बोल दीजिए टू प्रॉफिट ऑन सेल, और फिर प्रॉफिट ऑन सेल कहाँ चला गया, पीएनएल में। अल्टीमेटली तो प्रॉफिट ऑन सेल ही है ना। कितना अमाउंट जी, दो हजार। आप ऊपर एंट्री में भी कर सकते हो कि वहां पे टू इन्वेस्टमेंट कॉस्ट डालो और टू प्रॉफिट ऑन सेल डाल दो, मैंने अलग ही बेटा दिखा दी। तो ये अल्टीमेटली प्रॉफिट कहाँ चले जाना है, जो भी खरीदने बेसिकली बेचने के प्रॉफिट है या लॉस है वो पीएनएल में चला जाएगा, पीएनएल में क्रेडिट हो जाएगा, प्रॉफिट है तो पीएनएल में क्रेडिट हो गया, लॉस होता पीएनएल में डेबिट होता। अब ईयर एंड पे बेटा एक और एंट्री आ रही होगी, अगर आप देखेंगे क्या हमने सारे डिबेंचर बेच दिए थे? नहीं, हमने बेटा 400 डिबेंचर अपने पास से बेचे थे, तो अभी 100 मेरे पास पड़े हैं, बैलेंस है 100, मेरे पास 100 डिबेंचर अभी बैलेंस में है, तो उसका इंटरेस्ट भी तो मुझे मिलेगा ना पूरे छह महीने का, वो तो मेरे पास ही है। मैंने तो 400 बेचे थे, जिसको बेचे थे उसको मिल रहा होगा 400 के ऊपर, तो मेरे को मेरे चार महीने का मिल चुका है, तो मेरे को तो मेरे पास जो 100 पड़े हैं उसका इंटरेस्ट मिल रहा होगा और मैं उसकी एंट्री डाल रहा हूँ bank to interest, bank to interest on investment. तो ये 100 डिबेंचर्स मतलब टेन थाउजेंड फेस वैल्यू, बारह परसेंट फॉर सिक्स मंथ्स, छह सौ रुपये बेटा। तो ये छह सौ रुपये आपके पास इंटरेस्ट आपको मिल गया ऑन हंड्रेड डिबेंचर्स। जो चार सौ थे वो आपके चार महीने पड़े, तो इफेक्टिवली नेट होके वही हो रहा है, नेट होके वही हो रहा है। तो बात को समझिए कि अल्टीमेटली क्या है बेटा, आप यहाँ पर बात को जब समझेंगे, फिक्स इनकम बेयरिंग सिक्योरिटीज करा रहा हूं यहाँ पर, तो हमने investment करी, आप डिबेंचर है बॉन्ड है, तो जब आप खरीद रहे हैं, पिछला जब तक इंटरेस्ट सेटल हुआ तब से लेके जिस दिन ट्रांजेक्शन हुई तब तक का इंटरेस्ट आप पे कर रहे होंगे, तो आपकी एंट्री बन रही है investment इंटरेस्ट और investment टू बैंक। जब आपको इंटरेस्ट मिलता है पूरे छह महीने का आपको मिल जाएगा, तो बैंक टू इंटरेस्ट। ऐसे जब आप बेचोगे तो आपको भी उतने पीरियड का मिल जाएगा, ठीक है। और ईयर एंड पे जितने बचे उतने बेचने पे जो भी प्रॉफिट लॉस है पीएनएल में चला जाएगा, और जो इंटरेस्ट ऑन investment अकाउंट है बेटा, इंटरेस्ट ऑन investment, वो भी पीएनएल में चला जाएगा, वो आपका नेट गेन हो गया, नेट इंटरेस्ट की इनकम होगी जो बनती है वो आपकी निकल के आ जाएगी प्लस माइनस आर करके, जहां जहां क्रेडिट किया वो आपका ऐड हो गया, जहां डेबिट किया माइनस हो गया, तो वो निकल गया टोटल, वो पीएनएल में इनकम के रूप में चला जाएगा। तो अगर मैं एक बार आपको एंट्रीज दिखाऊं बेटा, एंट्रीज दिखाऊं तो यहाँ पे आप एंट्रीज देखिए, अभी मैं इसमें और केस कराऊंगा। जब आप खरीदते हो तो एंट्री क्या आती है, investment account debit interest on investment to bank. बेटा अगर आपने फर्स्ट अप्रैल को ही खरीदा होता ना तो इंटरेस्ट डेबिट ना हो रहा था, क्योंकि फिर तो कोई एक्स्ट्रा आया ही नहीं, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च तक का सेटल्ड है इंटरेस्ट, आपने उसी दिन इफेक्टिवली खरीद लिया एक तारीख को। अब उस केस में आप ही का पूरा छह महीने का इंटरेस्ट का हक बनता है। तो ये आ रहा होगा तब जब आपने पिछले इंटरेस्ट डेट के बाद खरीदे, तो उतने महीने का आप इंटरेस्ट दोगे। फिर जब आपको इंटरेस्ट मिलता है तो एंट्री होती है bank to interest on investment. Investment जब बेचते हो तो बेटा bank to investment to interest, और ये ऑब्वियसली इंटरेस्ट आपके पास क्या है, जितने पीरियड का आपको मिल रहा है, जितने पीरियड आपके पास ये रहे पिछले इंटरेस्ट डेट से लेके आपकी सेल की डेट तक। और जो भी प्रॉफिट लॉस है, प्रॉफिट है तो investment टू पीएनएल, लॉस है तो पीएनएल टू investment, ये आपका चला जाएगा, ठीक है ना। और इंटरेस्ट ऑन investment अकाउंट भी कहाँ जाके क्लोज हो जाना है बेटा, पीएनएल में जाके क्लोज हो जाता है। इंटरेस्ट ऑन investment भी कहाँ जाके क्लोज हो जाएगा, पीएनएल में। तो यहाँ पे चाहे मैं लिख देता हूँ interest on investment to be transfer to PNL account year end पे तो बेटा ये आपका, ये तो नॉमिनल अकाउंट है, ये तो इनकम का अकाउंट है जो आपके पास कहां ट्रांसफर हो जाएगा, पीएनएल में, अल्टीमेटली जो उसका बैलेंस आ रहा है। अभी क्वेश्चन करेंगे। अब इंटरेस्ट जैसे मैंने कहा बेटा हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है, फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होता है। हम फेस वैल्यू को एक और नाम बोल देते बेटा, नॉमिनल वैल्यू, पार वैल्यू, अलग अलग नामों से बोल देते हैं, इसे नॉमिनल वैल्यू, पार वैल्यू भी बोल देते हैं। अब कुछ और भी चीजें यहाँ पे आती है जो मैं आपको समझाता हूँ, जो इसी एग्जाम्पल में चेंज करूंगा। पहले एग्जाम्पल अच्छे से समझ आ गया होगा, अभी इसी एग्जाम्पल में कुछ और चेंजेस भी करता हूँ डियर। बेटा ये हम अपने पास इसे नाम देने जा रहे हैं, कुछ ट्रांजेक्शन जो होती है हम उसे बोलते हैं, या तो वो बेटा होती है एक्स इंटरेस्ट या वो होती है बेटा कम इंटरेस्ट, एक्स इंटरेस्ट या कम इंटरेस्ट। सर क्या मतलब है बेटा? एक्स इंटरेस्ट का मतलब है एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट, मतलब कि जो मैंने 98 करा था, मेरे को देख के बताएंगे जो मैंने आपको कराया, क्या मैंने जब खरीदी थी investment 98 पे, क्या मैंने पार्टी को बी से खरीदी थी, मैंने यही कहा था, क्या मैंने उसको अलग से इंटरेस्ट दिया था? यस सर आपने दिया तो था। देखिए आपने 49,000 उसे investment के दिए, 1,000 उसे इंटरेस्ट पे करा, तो टोटल तो आपकी जेब से 50 गए थे, तो आपने 1,000 अलग से इंटरेस्ट दिया तो था। तो बेटा ये जो मैंने आपको पहला समझाया था, अभी तक जितना समझाया वो सारी ट्रांजेक्शन एक्स इंटरेस्ट थी, वो हो जाती है एक्स इंटरेस्ट। एक्स इंटरेस्ट का मतलब है एक्सक्लूडिंग, इसका मतलब है आप इंटरेस्ट पार्टी को अलग से पे कर रहे हो, या जब आपने बेचा था तो आपको इंटरेस्ट 103 के अलावा अलग से मिला था। जब आपने बेचा था, आप देखिए 103 रुपए आपको ये मिले, इंटरेस्ट आपको इतना अलग से मिला, तो वो आपके पास आ गया, उसे बोलते हैं एक्स इंटरेस्ट। पर अगर पर अगर मैं आपको ये कहता कि ये जो 98 और 103 है बेटा, ये कम इंटरेस्ट ट्रांजेक्शन है। कौन सी ट्रांजेक्शन है? कम इंटरेस्ट है। क्वेश्चन हमें कह रहा है ये बात कि ये कम इंटरेस्ट है, तो क्या होगा? तो इससे क्या फर्क पड़ेगा बेटा? कम इंटरेस्ट का मतलब होता है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। कम इंटरेस्ट का क्या मतलब है? इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। अभी जो मैंने सिखाया वो एक्स इंटरेस्ट से सिखाया, अभी मैं बताने जा रहा हूं कम इंटरेस्ट। कम इंटरेस्ट का मतलब इंक्लूडिंग इंटरेस्ट, मतलब कि मैं पार्टी को कह रहा हूं बी को, जब मैंने खरीदे, भाई ऐसा है मैं आपसे 98 में खरीद रहा हूं और इसी के अंदर इंटरेस्ट है आपका, अलग से नहीं दे रहा। पर ये थोड़ी ना कि दे नहीं रहा, दे रहा हूं, पर 98 के अंदर ही है। That is known as the come interest, मतलब इसके अंदर ही इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। इसका क्या मतलब हुआ? तो क्या सर हमारी एंट्री में वैल्यूज चेंज होती? बेटा यस, वहां पर जो ये टू बैंक आया था फिफ्टी नहीं आएगा, अब टू बैंक में फोर्टी नाइन थाउजेंड आ रहा होगा। मैं रेड से बेटा लिख के कर रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए फर्क क्या है। तो ये हो रहा होगा फाइव हंड्रेड इंटू नाइनटी एट। मैं उसे कह रहा हूं भाई ये लो पकड़ो नाइनटी एट के हिसाब से पैसे फोर्टी नाइन थाउजेंड, और इसी के अंदर आपका इंटरेस्ट है, इसी के अंदर आपका इंटरेस्ट है। तो मैंने फोर्टी नाइन थाउजेंड टोटलिटी में दिए, फोर्टी नाइन थाउजेंड टोटलिटी में दिए। इंटरेस्ट कितना है बेटा? इंटरेस्ट तो एक हजार ही है, इंटरेस्ट में तो कोई चेंज नहीं है, इंटरेस्ट तो वन थाउजेंड ही है, उसमें कोई फर्क नहीं। तो हमारी बेटा ये वाली वैल्यू चेंज हो जाएगी, तो ये वैल्यू बन गई फोर्टी एट थाउजेंड। कैसे बेटा, बात समझिए, मैं ये तो कह ही नहीं रहा ना कि इंटरेस्ट नहीं दे रहे, इंटरेस्ट तो पक्का दे रहे, वो तो जा ही रहा है दो महीने का। सवाल ये उठ रहा है कि जो मैंने नाइनटी एट में उसके साथ डील करी, क्या उसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है कि नहीं जुड़ा हुआ? अगर नाइनटी एट में इंटरेस्ट नहीं जुड़ा हुआ तो वो एक्स इंटरेस्ट है, मतलब मैं उसे इंटरेस्ट अलग से दे रहा हूं जो मैंने पहले सिखाया। तो फोर्टी नाइन थाउजेंड वैसे दिए, एक हजार ब्याज का दिया, टोटल फिफ्टी दिया। अब मैं कह रहा हूं कि नाइनटी एट के अंदर ही इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, जिसे मैंने क्या बोल दिया, कम इंटरेस्ट बोल दिया। तो अब मैं टोटल में उसे फोर्टी नाइन थाउजेंड दे रहा हूं, एक हजार इंटरेस्ट। तो मेरी कॉस्ट कितनी पड़ी? मेरी कॉस्ट पड़ गई फोर्टी एट थाउजेंड, सस्ता पड़ गया मेरे को और, क्योंकि अब नाइनटी एट के हिसाब से मैं इंटरेस्ट जुड़ा हुआ था। तो मेरी ये बैलेंसिंग फिगर आ जाती है बेटा, ये इफेक्टिवली मेरी कॉस्ट बन गई। ठीक है बात ये वाली, क्या ये बात क्लियर हुई मार्को? तो ये हमारे पास चीज आ गई। अब इंटरेस्ट जब मुझे मिलेगा तो तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो जितनी है मेरे पास उतने भी मिलेगा, वहां तो क्या लेना देना, वो तो पाँच सौ के ऊपर मिला तो तीन हजार वाली एंट्री सही है, ये एंट्री में कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब अगली चीज आती है कि जब मैंने बेचा, अब जब मैंने बेचा बेटा तो यहां पे अब बैंक में फोर्टी टू एट हंड्रेड थोड़ा ना आएगा, बैंक में आ रहा होगा फोर्टी वन टू हंड्रेड, क्योंकि ये आ रहा होगा चार सौ इंटू एक सौ तीन के हिसाब से। अब मैंने जिसको बेचा उसने मुझे क्या बोला, उसने वही चीज मुझे बोली जो मैंने बी को कही थी। उसने कहा ये लीजिए एक सौ तीन रुपए के हिसाब से और इसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, transaction is cum interest. Cum interest का मतलब है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट है, इंक्लूडिंग इंटरेस्ट है। तो फोर्टी वन टू हंड्रेड है, जिसके अंदर सोलह सौ रुपए तो ब्याज ही है, वो तो पता ही है, वो तो निकाला फेस वैल्यू के ऊपर ही है, चालीस हजार बारह परसेंट चार महीने। तो ये वाली वैल्यू आपकी बेटा चेंज हो जाएगी, तो ये आ जाएगी forty one two hundred minus sixteen hundred, that is thirty nine six hundred, thirty nine six hundred. तो एक्चुअली में मेरे को investment के नाम के कितने मिले, थर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड, क्योंकि टोटल मिले फोर्टी वन टू हंड्रेड, जिसके अंदर सोलह सौ रुपए तो इंटरेस्ट है, सोलह सौ रुपए तो ब्याज है आपका, तो मुझे investment के नाम के मिले थर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड। जैसे मैंने कहा, अभी सिर्फ समझा रहा हूं बेटा, अभी एक क्वेश्चन एग्जांपल कराऊंगा तो उससे जब खुद लिखोगे तो क्लैरिटी और हो जाएगी। अभी मेरे साथ सिर्फ समझिए, अभी मैं उतनी चीज बता रहा हूँ। एक्स इंटरेस्ट में बेटा इंटरेस्ट अलग से दिया, कम इंटरेस्ट में बेसिकली क्या है, इंटरेस्ट उसके अंदर ही है।
मैंने परचेज वाली ट्रांजैक्शन भी बता रहा हूँ आपको और साथ ही सेल वाली भी बता रहा हूँ। पर सर इससे क्या प्रॉफिट लॉस पे फर्क पड़ेगा? बेटा बिल्कुल पड़ेगा। समझिए, अब आपकी कॉस्ट 49,000 थोड़ी ना थी, आपकी कॉस्ट बेटा 48,000 थी जो 500 की थी। सो 48,000 डिवाइडेड बाय 500 इंटू 400, तो 38,400 आपकी कॉस्ट बनी प्रोपोर्शनेट, और आपने बेचा कितने में, 39,600 में, तो आपका प्रॉफिट भी में भी फर्क आ गया विच इज 1200। बात समझने की कोशिश करो, ऑब्वियसली आपने investment को कितने से डेबिट क्रेडिट किया वो इंपॉर्टेंट था ना, तो उसी से प्रॉफिट लॉस निकलेगा। तो आपने investment को जितने से डेबिट किया बेटा वो कॉस्ट है, क्योंकि 98 और 103 में अब इंटरेस्ट जुड़ा हुआ था, 98 और 103 में इंटरेस्ट आपका जुड़ा हुआ था तो उससे फर्क पड़ गया, तो आपका यहाँ पे बैलेंस करके निकल आता है। तो अल्टीमेटली जो ये वाली एंट्री है बेटा ये अब कितने से डल रही होगी, 1200 से डल रही होगी, ठीक है ना। तो ये हमारे पास फर्क पड़ गया उसकी चीज से लेके बेटा, ये आपके पास चीज थोड़ी सी हमारे पास फर्क पड़ जाता है। तो अभी मैंने आपको सिर्फ क्या समझाया, मैंने आपको चीज क्या समझाई कि अभी मैंने आपको बेसिक चीज बताई है कि हमारी ट्रांजैक्शन बेटा एक्स इंटरेस्ट भी हो सकती है और कम इंटरेस्ट भी हो सकती है। हमारी ट्रांजैक्शन एक्स इंटरेस्ट भी हो सकती है और कम इंटरेस्ट भी हो सकती है। अगर मेरी ट्रांजैक्शन बेटा एक्स इंटरेस्ट है, अगर मेरी ट्रांजैक्शन एक्स इंटरेस्ट है तो उस केस के अंदर, उस केस के अंदर मेरा सिर्फ इतनी सी चीज आ रही है कि मैं अपने पास जो भी है इंटरेस्ट अलग से पे कर रहा हूं, मतलब वो जो 98 103 जो भी प्राइस दी है उसके अंदर इंटरेस्ट नहीं जुड़ा हुआ, मैं अलग से इंटरेस्ट पे कर रहा हूं या मुझे अलग से इंटरेस्ट मिलेगा उसके over and above, that is excluding interest. जो डील प्राइस है वो एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट है। पर कम इंटरेस्ट का मतलब क्या है? कम इंटरेस्ट का मतलब है बेटा कि वो जो डील प्राइस दिया है, ट्रांजैक्शन प्राइस दिया है, उसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, तो मैं उसमें से इंटरेस्ट माइनस करके वैल्यू निकाल लूंगा, मैं उसमें से इंटरेस्ट माइनस करके उसमें से वैल्यू निकाल लूंगा। क्या हमें यहां तक बात समझा? और उससे फर्क पड़ जाता है investment अकाउंट को कितने से डेबिट या क्रेडिट कर रहे हो। सो हमारी यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन है, हमारी जो बेटा ट्रांजेक्शन है, transaction can be ex interest और कम इंटरेस्ट। तो एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट का मतलब होता है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। एक्स इंटरेस्ट मतलब एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट मतलब इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। तो मैंने अभी तक इतनी ही चीज बताई, तो क्या हमें यहां तक बात हमें समझ आई है? बिल्कुल सर, हमें यहां तक समझ आ गया। तो हमने फिक्स इनकम बेयरिंग स्क्रिप्ट्स या सिक्योरिटीज कर रहे हैं, हम जब खरीदते हैं तो बेटा हम इंटरेस्ट दे रहे होते हैं, बट ऑब्वियसली वहां फर्क पड़ जाता है कि ट्रांजेक्शन एक्स है कि कम। अभी एक आधा और कॉन्सेप्ट सिखाना है आगे जाके, बट अभी मैंने जितना बताया मैं तो उसी को आपको और अच्छे से एक बार रिवाइज करा दूंगा ताकि हमें वो दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। और इंटरेस्ट मिलता है तो बैंक टू इंटरेस्ट हो जाता है, investment बेचते हैं तो इंटरेस्ट investment क्या और प्रॉफिट लॉस डिटरमिन हो जाता है, ठीक है ना। तो वो हमने चीज़ों के लेके बात करी और एक्स और कम को लेके मैंने आपके साथ बात करी। इंटरेस्ट हमेशा बेटा किस पे कैलकुलेट होगा, फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होगा, ये बात हमेशा ध्यान रखेंगे, जिसे नॉमिनल वैल्यू भी बोलते हैं। नाउ मैं क्या करता हूँ, अभी मैंने पॉइंट अभी सारे कवर नहीं कराए जितने वहां लिखे हुए थे, मैं उस पर आऊंगा, डोंट वरी। अभी आप बेटा अपने पास आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर वन। ये बेसिकली क्या है, एक आ, मेरा सैंपल बेस्ड क्वेश्चन है जिससे आपको ये क्लैरिटी आ जाएगी जो मैंने अभी एक एग्जांपल से दी। फिर से हम अपने पास इसको करेंगे तो आपके पास और बेटर क्लैरिटी आएगी बेटा, ठीक है। नाउ कहता है ए ने परचेज करे तीन सौ seven percent debentures of hundred each twenty eight thousand rupees में। यहां मैंने रेट नहीं लिया कि नाइनटी एट नाइनटी, वो अमाउंट ही दे दिया सीधा। एक मई दो हज़ार इक्कीस को ही सोल्ड हंड्रेड डिबेंचर तेरह हजार रुपए में तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को। उसने उसमें से सौ डिबेंचर्स बेच दिए तेरह हजार रुपए में तीस नवंबर को। इंटरेस्ट क्रेडिट होता है बेटा तीस जून और इकतीस दिसंबर को हर साल। बुक्स क्लोज होती है हमारी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को हर साल। investment अकाउंट बनाना अलग अलग केसेस में। अभी मेरा आपका आज का कार्य है सिर्फ ये दो केस कराना, केस सी और डी मैं बेटा बाद में कराऊंगा। अभी मैंने जितना आपको समझाया मैं उसी के रिस्पेक्ट की बात करूंगा, एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट की। मान लो ये ट्रांजेक्शन एक्स है, मान लो ये ट्रांजेक्शन कम इंटरेस्ट है, तो इससे रिलेटेड अभी हमने चीज को करना है। तो बेटा जब मैं जाता हूँ अपने पास क्वेश्चन नंबर वन पे, अभी मैं आपके पास क्या है, पहले सबसे पहले बना लेता हूँ टाइमलाइन जो आपके पास मदद करेगा, जो आपके पास मदद करेगा। सो, हमारा जो बेटा साल है वो शुरू हो रहा है एक जनवरी को और खत्म होता है इकतीस दिसंबर को, ठीक है जी। कह रहा है साल में इंटरेस्ट दो बार मिलता है, एक बार तीस जून को, एक बार इकतीस दिसंबर को। ऐसे पिछले साल भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मिल चुका होगा। अब हमने कहता है सबसे पहले हमारे पास एक मई को ट्रांजैक्शन हो रही है, एक मई को इस दिन परचेज है। क्या हमारी जो investment है वो है सेवन परसेंट डिबेंचर है बेटा, तीन सौ खरीदे एट द रेट twenty eight thousand में, पूरी प्राइस अट्ठाईस हजार पूरी वैल्यू दिया, ईच नहीं है बेसिकली ऑब्वियसली। तीन सौ डिबेंचर खरीदे ट्वेंटी एट थाउजेंड में, ट्वेंटी एट थाउजेंड में फेस वैल्यू बेटा सौ रुपये है, मतलब कि अगर बोलूं तो तीस हजार थर्टी थाउजेंड वाले को खरीदा ट्वेंटी एट थाउजेंड में, कम पे ही खरीदा ना बेसिकली फेस वैल्यू से। और इसके अलावा अगली एक ट्रांजेक्शन है बेटा जो हम डाल के छोड़ देते तीस नवंबर को, तीस नवंबर को ये बनाने से थोड़ा क्या होता है, हमारी कोई ट्रांजैक्शन मिस नहीं होती। सेल करे, जो सेल करे वो कितने करे बेटा, यहाँ पे हंड्रेड ही करे, कितने में, तेरह हजार रुपए में, ये उसने मुझे दिया है। ठीक है जी। देखिए क्वेश्चन की जो रिक्वायरमेंट है वो अभी तक मैंने आपको सिखाई नहीं है। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है बेटा इन्वेस्टमेंट अकाउंट, मैं उस पर आपके पास बेटा आता हूं बाद में। पहले आप मेरे साथ एंट्रीज मुझे बताएंगे कि एंट्रीज क्या डलेगी। इस केस में करा रहा हूं, चारों केस में एंट्रीज नहीं डालूंगा, फिर हम सीधा अकाउंट बनाना सीखेंगे। पर पहला केस है तो मैं आपके साथ एंट्रीज से चालू होऊंगा, एंट्रीज चालूंगा, फिर हम अकाउंट बनाएंगे, डोंट वरी। तो पहले मैं एंट्रीज डालने की बात करने जा रहा हूं। तो बेटा मेरी सबसे पहली एंट्री क्या होगी सर? सबसे पहली एंट्री हमारी आ रही होगी एक मई को, जिस दिन हमने इन्वेस्टमेंट करी है। और मेरा ये अभी केस नंबर वन है बेटा, case number A, ex interest. अभी फिर हम लेजर अकाउंट भी बनाएंगे, डोंट वरी। ठीक है जी। तो अब यहाँ पे मेरी एंट्री क्या हो रही होगी, मेरी एंट्री हो रही होगी investment in seven percent debentures of company. तो आपके पास ऐसा बात नहीं है तो मैं सेवन परसेंट डिबेंचर्स ही लिख देता हूँ, कंपनी का नाम दिया होता है जिसके भाई वो डाल देते। अकाउंट डेबिट, इंटरेस्ट भी आ रहा होगा तो interest on investment account debit to bank account. तो बेटा एक्स इंटरेस्ट है तो यानी कि अट्ठाईस हजार रुपये के अलावा आप अलग से इंटरेस्ट देंगे, तो जितने पैसे दिए वो यहीं पे डल गए ट्वेंटी एट थाउजेंड में, जितने पैसे दिए वो ट्वेंटी एट थाउजेंड में आ गए। आप इंटरेस्ट कितने पीरियड का देंगे सर? हम इंटरेस्ट देंगे स्टार्टिंग से लेके यहां तक का बेटा। क्यों दोगे? फिर से कॉन्सेप्ट समझो बेटा, हम इसलिए देंगे क्योंकि कल को तीस जून को जिस कंपनी के डिबेंचर्स हैं हमें उनसे पूरे छह महीने का मिलेगा। तो हमने क्या करना है, पिछले इंटरेस्ट डेट से लेके जिस दिन ट्रांजैक्शन हुई तब तक का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं हम लोग, जिससे हम खरीद रहे हैं, जिससे हम खरीद रहे हैं। तो मैं जैन फेब मार्च अप्रैल चार महीनों का इंटरेस्ट उसे पे करूंगा, क्योंकि कल को मुझे कंपनी से पूरे छह महीने का मिल जाएगा। तो ये आपके पास क्या बना, तीन सौ डिबेंचर्स है, सौ रुपए का एक है, फेस वैल्यू थर्टी थाउजेंड होगी। रेट कितना है बेटा, सेवन परसेंट, for four months, चार महीने का इंटरेस्ट मैं पे कर रहा हूँ। तो ये बन जाएगा thirty thousand into seven percent into four divided by twelve, सात सौ रुपये बेटा। <coughs> तो सेवन हंड्रेड का इंटरेस्ट पे करोगे तो आ जाएगा twenty eight thousand seven hundred. मतलब आपकी जेब से पूरे ट्वेंटी एट सेवन हंड्रेड गए, क्योंकि एक्स इंटरेस्ट है ना, तो मतलब आप ट्वेंटी एट थाउजेंड वैसे दे रहे हो, सात सौ रुपये अलग से इंटरेस्ट भी दे रहे हो। अट्ठाईस हजार में इंटरेस्ट अभी जुड़ा हुआ नहीं है, वो अगले केसेस में आएगा, ठीक है। तो अट्ठाईस हजार प्लस सात सौ आपने दिए ट्वेंटी एट सेवन हंड्रेड। Then अगली आपके पास ट्रांजेक्शन बेटा आएगी तीस जून को, जब एंट्री डालोगे bank account debit to interest on investment. अब आपको इंटरेस्ट मिलेगा, कितने पीरियड का मिलेगा सर? पूरे छह महीने का मिलेगा आपको कंपनी से बेटा, पूरे छह महीने का इंटरेस्ट मिलेगा, तभी तो आपकी जेब में इफेक्टिवली क्या हुआ, दो महीने का इंटरेस्ट आ गया ना। आपने चार का दिया खरीदते समय, अब आपको छह का मिल गया, तो नेट में आपकी जेब में दो महीने का रह गया। तो thirty thousand into seven percent divided by two, one zero five zero, ठीक है जी। अब ट्रांजैक्शन का बेटा तीस नवंबर को आपने सौ डिबेंचर बेच दिए तेरह हजार में, तो तीस नवंबर को एंट्री आ रही होगी बैंक अकाउंट डेबिट, ये मेरे साथ साथ ही बेटा लिखते चलना, to investment in seven percent debenture account to interest on investment account. तेरह हजार पे तो बेटा आपको मिले investment के नाम के, बाकी आपको मिलना है इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट जो है बेटा वो सौ डिबेंचर्स पे सौ रुपये, मतलब टेन थाउजेंड हो गया, पे सात परसेंट कितने महीने का, तीस जून तक इंटरेस्ट सेटल हो चुका है कंपनी के द्वारा। आपके पास और कितने महीने रहे, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, पांच महीने बेटा। कितने महीने? पांच महीने। क्यों आपको मिल रहा है? क्योंकि आप जिसको बेच रहे हो उसे कंपनी से छह महीने का पूरा मिल जाएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो आपको पांच महीने का इंटरेस्ट अब आपको मिलेगा ना, क्योंकि पांच महीने तो आप ही के पास पड़े थे जितने आप बेच रहे हो। तो टेन थाउजेंड पे seven percent into five divided by twelve, two ninety one point six seven, तो टू नाइन्टी टू लिख देता हूँ बेटा, तो ये बन गया थर्टीन थाउजेंड टू नाइन्टी टू।
Thirteen thousand two hundred ninety two. तो आपको तेरह हजार पे तो डिबेंचर के नाम के मिले और टू नाइन्टी टू रुपीज का आपको इंटरेस्ट मिला बेटा। नाउ जब भी सेल होगी बेटा तो आपका क्या निकलेगा, प्रॉफिट ऑब्लिक लॉस। तो मैं यहाँ रनिंग में ही दिखा देता हूँ। तो आपके पास क्या निकलेगा बेटा, प्रॉफिट ऑब्लिक लॉस। तो वो कैसे निकलता है भाई, जो चीज बेची उसकी आपको कितनी कॉस्ट पड़ी थी वर्सेस आपने कितने बेचा, ज्यादा बेचा प्रॉफिट, कम बेचा लॉस। तो कॉस्ट ऑफ investment सोल्ड, तो बेटा अट्ठाईस हजार आपकी कॉस्ट थी, पर वो तीन सौ डिबेंचर्स की थी, तो जो आपने सौ बेचे उनकी कॉस्ट कितनी हुई, अट्ठाईस हजार तीन सौ की थी तो सौ की कितनी हुई, ठीक है ना। तो अट्ठाईस हजार डिवाइडेड बाय थ्री कर देते हैं सिंपली, नाइन ट्रिपल थ्री। और सेल कितने में करा बेटा आपने चीज को, तेरह हजार में, तो आपके पास प्रॉफिट हो जाएगा भारी मात्रा में, ज्यादा ही बेचा आपने, three six six seven, three six six seven. तो आपकी बेटा एंट्री क्या बन गई, एंट्री बन गई investment in seven percent debenture account debit to PNL account. PNL में बेटा प्रॉफिट चला जाएगा, जो प्रॉफिट ऑन सेल आपको हुआ है वो पीएनएल में चला गया थ्री सिक्स सिक्स सेवन के नाम से। तो इतना अमाउंट आपका पीएनएल में प्रॉफिट चला गया, तो पीएनएल को क्रेडिट कर दिया, मतलब जो प्रॉफिट बुक कर लिया। डेबिट होता तो बेटा लॉस होता है। तो investment को आपने क्योंकि क्रेडिट ज्यादा से किया हुआ था ना, investment को आपने क्रेडिट ज्यादा से किया है, तो बेसिकली आप उसी को डेबिट करोगे ना, तो ही तो वो फिर से कॉस्ट पे आ जाएगा ना। तो ये आ गया। और फिर आपको इकतीस दिसंबर को बेटा इंटरेस्ट मिलेगा, तो bank account debit to interest on investment. अब कितने मिलेगा, जितनी बची हुई है, सौ तो बेच दिए थे तीन सौ में से, तो दो सौ बचे, तो दो सौ इंटू सौ into seven percent for full six month. तो इतने पीरियड का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। So twenty thousand into seven percent divided by two, सात सौ रुपये का इंटरेस्ट आपको मिला। और जो बेटा ये इंटरेस्ट ऑन investment है, ये अल्टीमेटली कहाँ चले जाता है, पीएनएल में ट्रांसफर हो जाएगा आपकी जो फाइनल इनकम इस अकाउंट में आ रही है। तो interest on Investment account debit to P N L account, जो भी आपका फाइनल है। तो आप इसमें चेक करिए अब आपने कब कब उसे क्रेडिट किया बेटा। तो आपने एक सबसे लास्ट एंट्री में 700 से क्रेडिट किया, फिर जब आपने बेचा था तो 292 से और 1050, 292 आपको मिला था, 1050 आपको मिला था, पर 700 आपने सबसे पहली एंट्री में डेबिट किया था तो वो कम हो गया। मतलब आपको मिला कितना कितना, एक 700 मिला, 292 मिला, 1050 मिला, ये सारा मिला, और 700 आपने दिया था तो वो माइनस हो गया। तो 700 प्लस 292 प्लस 1050 माइनस 700, तो 1342 आपकी फाइनल इनकम है इंटरेस्ट ऑन investment की। वो अल्टीमेटली सब नेट करके आ गया भाई, जितने इतने पीरियड आपके पास investment रही उतने पीरियड की आपकी इनकम रिकॉर्ड होगी। आपने पे किया 4 महीने का, आपको मिल गया 6 महीने का, तो नेट में तो आपकी 2 महीने की रिकॉर्ड होगी ना, वैसी चीज चल रही है, ठीक है। तो वो आपके पास करते हुए नेट आपका 1342 बन गया। तो ये हमारी एंट्रीज है, ये हमारी एंट्रीज है जो हम अपने पास मैंने एक बार डाल के आपको दिखाई, ठीक है। तो ये हमने एंट्रीज डाली और अभी हमारा एक्स इंटरेस्ट का केस है। पर सर अब हमें आप बताइए, क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट जो होती है ना बेटा इस केस में, वो हमेशा होती है लेजर अकाउंट बनाना, वो हमेशा होती है लेजर अकाउंट बनाना। तो यहाँ पे आपके सामने कितने लेजर यूज हो रहे हैं सर? हमारे सामने जनरली जो लेजर यूज हो रहे हैं वो 3 हो रहे हैं, एक इन्वेस्टमेंट अकाउंट, एक इंटरेस्ट अकाउंट, एक बैंक अकाउंट। बेटा बैंक अकाउंट क्वेश्चन बनाने को नहीं कहता, यहाँ इन्वेस्टमेंट अकाउंट बोलता है। तो सर इंटरेस्ट अकाउंट का क्या हुआ? क्वेश्चन जनरली बोल रहा था इन्वेस्टमेंट, बेटा उसी के अंदर हमारा इंटरेस्ट भी आ जाएगा, वो कैसे? तो बेटा देखिए जरा मेरे साथ, यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे हमारा कुछ फॉर्मेट इस तरीके से रहता है, हमारा कुछ फॉर्मेट इस तरीके से रहता है। तो हमारा जो आपके पास क्वेश्चन नंबर है बेटा 1 है और मेरा पार्ट ए है एक्स इंटरेस्ट का। मैं टॉप पे लिख देता हूं जो मेरा नाम है, which is investment in 7% debentures account, और मेरे कुछ कॉलम्स बन गए which is date, particulars, nominal, interest और अमाउंट, थोड़े से ज्यादा है अभी समझाता हूं। और ऐसे ही क्रेडिट साइड बन गए। बेटा लेजर अकाउंट में जनरली क्या होता है सर, डेट, पर्टिकुलर्स और अमाउंट होता है, डेट, पर्टिकुलर्स और अमाउंट होता है, पर यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा आ गया। वो क्या एक्स्ट्रा है बेटा? एक कॉलम है आपका ये नॉमिनल का, ये नॉमिनल का जो कॉलम है ये अल्टीमेटली आपकी किसी एंट्री में इस्तेमाल नहीं हो रहा, ये हमारा सिर्फ और सिर्फ मात्र और मात्र रेफरेंस पर्पस के लिए है।
ये हमारी सिर्फ रेफरेंस पर्पस के लिए कॉलम बनता है, ताकि हम इंटरेस्ट अपने पास जब निकालते हैं उसमें मदद करते हैं, क्योंकि हम जब आगे क्वेश्चंस करेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि हम पहले एंट्रीज डालेंगे और फिर लेजर अकाउंट बनाएंगे, हम तो सीधा लेजर अकाउंट बनाना सीख जाएंगे अभी बस इसके जस्ट बाद ही। तो नॉमिनल का कॉलम हमें मदद करता है, मदद करता है बेसिकली आपके पास निकालने के लिए इंटरेस्ट को, या जब हम प्रॉफिट लॉस कंप्यूट करते हैं वहां पर, तो ये रेफरेंस पर्पस के लिए। इंटरेस्ट का कॉलम अल्टीमेटली क्या है बेटा, जो हमारा इंटरेस्ट का अकाउंट है, जहां जहां पे मैंने इंटरेस्ट को डेबिट किया वहां डेबिट हो जाएगा, जहां जहां क्रेडिट किया वो क्रेडिट हो जाएगा। और अमाउंट का column is ultimately my investment account, जो मेरा इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट या क्रेडिट हो रहा है। तो हम हेडिंग जरूर इन्वेस्टमेंट अकाउंट लिख रहे होते, पर मेरे कुछ एक्स्ट्रा कॉलम्स आ गए। देखिए अमाउंट का कॉलम तो वही रिफ्लेक्ट करेगा, इंटरेस्ट का कॉलम है इंटरेस्ट अकाउंट, तो मेरे को क्या अलग से इंटरेस्ट अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, वो इसी में बन जाता है साथ में। मतलब कि मेरे एक ही अकाउंट में दो अकाउंट बन जाएंगे, है डबल अकाउंट। यहां मैं दो लेजर अकाउंट बना रहा हूं बेटा, समझे, मैं अलग से इंटरेस्ट अकाउंट नहीं बनाऊंगा, मैं इसी में अपने पास बना डालूंगा। और नॉमिनल का कॉलम जो एक और कॉलम बन रहा है वो सिर्फ और सिर्फ मेरी रेफरेंस पर्पस के लिए है, वो मेरी सिर्फ और सिर्फ रेफरेंस पर्पस के लिए, मेरी मदद के लिए है, मेरी मदद के लिए बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से फॉर्मेट रहता है। अभी मैं एंट्रीज को यहाँ पे एक एक करके डालना शुरू करता हूँ आपके सामने। आप अपने पास बेटा वीडियो को पॉज करके इस फॉर्मेट को अपने पास बना लीजिए, ठीक है ना। ये हमारे पास आगे भी आता जाएगा बार बार। तो सबसे पहले मेरी तारीख कौन सी थी बेटा, एक मई। तो मेरी एक मई को क्या ट्रांजेक्शन हुई थी, इन्वेस्टमेंट इंटरेस्ट टू बैंक, मैंने खरीदी थी। तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो मैं यहाँ सिंपली लिखूंगा, हम पोस्टिंग ऐसे ही करते हैं ना, टू बैंक अकाउंट, क्योंकि आप डेबिट कर रहे हो उस अकाउंट को, तो रेफरेंस तो जिसको क्रेडिट किया वो है ना। अब आपने कितनी नॉमिनल वैल्यू के खरीदे थे सर, तीन सौ डिबेंचर थे, तो यानी कि thirty thousand nominal value, thirty thousand nominal value, सौ रुपए का एक है ना। कितना इंटरेस्ट पे किया था तब आपने बेटा, सर हमने इंटरेस्ट दिया था, मैं इसी को पोस्ट कर रहा हूँ, सात सौ रुपए का, सात सौ रुपए का हमने इंटरेस्ट दिया था। और हमारा कितना अमाउंट आया था, ट्वेंटी एट थाउजेंड। कितना अमाउंट आया था हमारा, ट्वेंटी एट थाउजेंड। वो यहाँ पे आ गया जितने से आपने इन्वेस्टमेंट को डेबिट करा, जितने से आपने इन्वेस्टमेंट को डेबिट किया वो यहाँ आ गया। इंटरेस्ट जो दिया वो इंटरेस्ट कॉलम में आ गया, नॉमिनल कॉलम में सिर्फ ये आ गया। तो हमारा इकट्ठे दो अकाउंट बन रहे हैं, इकट्ठे दो अकाउंट बन रहे, कॉलम तीन है वो सिर्फ एक रेफरेंस के लिए नॉमिनल बाबा। फिर तीस जून को बेटा आपको इंटरेस्ट मिला, तो एंट्री क्या थी, बैंक टू इंटरेस्ट, तो बेटा बाय बैंक आएगा।
सिर्फ इंटरेस्ट कॉलम में आएगा तो बेटा सिर्फ इंटरेस्ट में ही जाना है। कितना इंटरेस्ट मिला था हमने जो कैलकुलेट किया था, one zero five zero, one zero five zero जी। तो यहाँ पे आ गया बाय बैंक, ठीक है जी। फिर हमने कौन सी डेट थी बेटा, तीस नवंबर, तीस नवंबर को हमने सेल करी, तो बाय बैंक। कितनी नॉमिनल वैल्यू वाले हमने बेचे, टेन थाउजेंड। कितने बेचे थे बेटा, तेरह हजार में। और कितना इंटरेस्ट मिला था हमें, टू नाइन्टी टू, तो टू नाइन्टी टू इंटरेस्ट में आ गया। तो सिंपली आपके पास जो है वो साथ साथ आ गया हमारा, पूरी एंट्री इकट्ठे डल गई, bank to interest to investment वाली, और नॉमिनल में तो वैसा आ गया। इस समय हमारा प्रॉफिट भी रिकॉर्ड हुआ था, तो बेटा यहाँ पे तीस नवंबर को इफेक्टिवली टू पीएनएल अकाउंट भी आ गया, जो प्रॉफिट ऑन सेल है हमारा, जो हमने प्रॉफिट रिकॉर्ड करा था कितने का आया था बेटा, एंट्री क्या डली थी, investment to PNL which is how much, three six six seven, three six six seven. तो ये आपके पास investment को करना है, तो ये वाला कॉलम है बेटा वो अमाउंट का, नॉमिनल का तो आएगा। नॉमिनल का तो कब आता है, यूज होता है जब परचेज करते हो या सेल करते हो। इंटरेस्ट जब मिला सिर्फ इंटरेस्ट में आया, ठीक है। अब फिर से थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या आया, इंटरेस्ट मिला, तो बाय बैंक अकाउंट। कितना इंटरेस्ट मिला था बेटा हमारे को, सात सौ रुपये, तो सेवन हंड्रेड का इंटरेस्ट मिला। अब आप अपने पास डियर क्लोज कर देते हो तो ईयर एंड आ गया, तो हमारे पास बैलेंस कैरी डाउन आ जाएगा। तो बैलेंस कैरी डाउन हमने निकालना है, तो मैं पहले क्या करता हूँ, मैं अपने पास क्लोज कर लेता हूँ नॉमिनल और अमाउंट कॉलम को। तो ये थर्टी थाउजेंड है, ये थ्री वन सिक्स सिक्स सेवन है, ठीक है। तो हमारी बची कितनी है बेटा, ट्वेंटी थाउजेंड नॉमिनल वैल्यू की बची है investment, और हमारी कॉस्ट कितनी है एक तरीके से उस वो कॉस्ट पे ही आ रहा होगा वन एट डबल सिक्स सेवन। आप अपने पास चेक भी कर सकते हैं, अगर अट्ठाईस हज़ार कॉस्ट थी तीस हज़ार वाली नॉमिनल वैल्यू की, तो बीस हज़ार की कितनी वो इतनी ही निकल के आएगी। तो हमारा बीस हज़ार की नॉमिनल वैल्यू वाली पड़ी है और उनकी बेसिकली इतनी कॉस्ट ये दिख रही है, ठीक है। और जो इंटरेस्ट कॉलम है वो बेटा कहाँ चले जाता है, मैंने लास्ट एंट्री डाली भी थी इंटरेस्ट टू पीएनएल, वो अल्टीमेटली तभी इसी तरफ आ रहा होगा, वो आपका इनकम पीएनएल में चली गई, तो यहाँ पे आ रहा होगा टू PNL account balancing figure जो इंटरेस्ट कॉलम है, तो 1050 टोटल कर देता हूँ, 292 और 700, 2042 माइनस 700, 1342। वो आपका बेटा इस तरफ कहाँ चला जाना है, उसने पीएनएल में चले जाना है, तो वो इस तरफ आ गया। जो investment बची हुई है वो आपके पास बैलेंस कैरी डाउन के रूप में आ जाएगी, वो आपकी बैलेंस कैरी डाउन के रूप में आ जाएगी। तो ये मेरे पास केस नंबर ए जो मैं आपको सिखा रहा था अभी एक्स इंटरेस्ट का, चार केस कराने अभी तो आराम आराम से करने हमने सारे, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये तो बेस क्वेश्चन है, फिर धीरे धीरे और क्वेश्चंस करेंगे, पॉइंट्स ऐड ऑन करेंगे, बट पहले जब तक मुझे चारों केस नहीं समझ आ जाएंगे मेरे को आगे का फायदा कुछ नहीं होना बेटा कॉन्सेप्ट का। तो एक्स इंटरेस्ट मैंने एंट्रीज पहले डलवाई आपको जानबूझकर, क्योंकि हम एंट्रीज से कंफर्टेबल होते हैं। फिर मैंने लेजर अकाउंट बनवाया, क्योंकि हमें चैप्टर के अंदर बेटा बनाना ही investment अकाउंट होता है, जहां पे it is nothing but investment cum interest account, it's a dual account. ये दो पर्पस सॉल्व कर रहा है, investment का भी और इंटरेस्ट का भी। नॉमिनल का कॉलम सिर्फ हमारी रेफरेंस के लिए, मदद के लिए, जो हमारे को मदद करता है जब भी हमने इंटरेस्ट निकालना है वो नॉमिनल वैल्यू पे निकलना है, जब भी आपका प्रॉफिट लॉस का यूज आएगा तब वो वहां पे रेफरेंस देगा, तो वो उस चीज के लिए। तो हमारा ये बन जाता है बेटा पार्ट ए जो हमारा है एक्स इंटरेस्ट वाला, पार्ट ए जो हमारा है एक्स इंटरेस्ट वाला, तो ये हमारे पास सॉल्व हो गया पूरा। अब हमने बेटा चलना है पार्ट बी पे। पार्ट बी हमारा बेटा बनना है, अब हमारा सेकंड केस आ गया कम इंटरेस्ट, जो मैंने आपको एग्जाम्पल में भी सिखाया था, मैंने एग्जाम्पल में भी सिखाया था। और हमारी ये हेडिंग क्या हो जाएगी अकाउंट की, investment in 7% debenture account, ठीक है ना। तो आप वीडियो पॉज करके अपने पास फॉर्मेट को बेटा बना सकते हैं, जो ये आपके पास नॉर्मल आपके पास आ रहा है, 5 columns on the left, 5 columns on the right side जो आपके पास है, ठीक है ना। यही हमारा फॉर्मेट चलेगा इसमें फिक्स इनकम बेयरिंग सिक्योरिटीज में बेटा, ठीक है ना। सो ये आपके पास चीज आ जाती है। अब हमने क्या करना है, अब हमने पोस्टिंग करनी शुरू करनी है बेटा। सो, अब जो ट्रांजेक्शन हुई है वो हमारी कम इंटरेस्ट है। कम इंटरेस्ट का मतलब है कि उसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, तो वो कैसे होगा? तो यहाँ पे बेटा सबसे पहले हमारी ट्रांजेक्शन आई 1 मई को, 1 मई को थी, हमने अपने पास टू बैंक करा, तो नॉमिनल में तो हमने बेटा 30,000 की ही investment खरीदी है, नॉमिनल वैल्यू है वो तो रेफरेंस के लिए ना हमारे 300 डिबेंचर है। इंटरेस्ट हमने कितना पे करा, इंटरेस्ट तो सेम ही है, इंटरेस्ट तो कितना था हमारा 700 रुपये था, अमाउंट में आएगा बेटा जो मेरी इन्वेस्टमेंट अकाउंट जिससे डेबिट होगा। अब मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूं, मैंने दिए पार्टी को अट्ठाईस हजार, पर मैंने उसे कम इंटरेस्ट बोला। कम इंटरेस्ट का मतलब क्या है कि इस ट्वेंटी एट थाउजेंड में इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, यानी कि अगर मैं आपसे एंट्री की बात करूं तो मेरा बेटा एंट्री में पता है क्या होती है एंट्री, वैसी बात कर रहा हूं, आपको एंट्री अब लिखने की जरूरत नहीं है, एंट्री सिर्फ पहले की थी, यहां मत अपने पास करेक्ट करना। इसका मतलब यह है कि आपने पिछली बार अट्ठाईस हजार सात सौ रुपये पार्टी को दिए, क्योंकि आपने अट्ठाईस हजार दिए इन्वेस्टमेंट के, सात सौ रुपये दिए इंटरेस्ट के। अब आप क्या कह रहे हो, अब आप क्या कह रहे हो कि भाई आप पकड़ो अट्ठाईस हजार रुपये और इसी के अंदर इंटरेस्ट है, अट्ठाईस हजार के अंदर ही इंटरेस्ट है, कम इंटरेस्ट का मतलब ही है, तो सात सौ रुपये तो इंटरेस्ट है ही। तो ये इन्वेस्टमेंट में जो अमाउंट आनी है बेटा, ये एक तरीके की बैलेंसिंग फिगर आ जाएगी, which is twenty seven three hundred. वो एक तरीके की आपकी बन गई बैलेंसिंग फिगर twenty seven three hundred, क्योंकि अट्ठाईस हजार के अंदर ही है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, मैं यहाँ से फिर से हटा देता हूँ ताकि आप ये ना हो कि आप अपने पास भी नोट डाउन कर लें। हमने सिर्फ एंट्रीज बेटा कब करी थी, सिर्फ मैंने फर्स्ट की कराई है, अगले केसेस के सीधा लेजर अकाउंट बनाएंगे, पर वहां से समझ से चलेंगे हम अपने पास। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे अट्ठाईस हजार माइनस सीधा आ गया आपके पास माइनस करके सात सौ रुपये। तो ये आपके पास मैं लिख भी देता हूँ यहाँ अट्ठाईस हजार माइनस सात सौ रुपये, तो ये हमारे पास आ गई cost twenty seven three hundred. Since मैंने वैल्यूज पहले से इंटरेस्ट वगैरह ही कंप्यूट करी हुई है तो मुझे दोबारा से दिखाने की जरूरत नहीं है, नहीं तो मैं जब बिल्कुल प्लेन क्वेश्चन पे चलूंगा आपके सामने तो मैं प्रॉपर वर्किंग नोट एक एक चीज का हमारा बनता है। यहाँ तो हमने चीजें निकाली हुई, इंटरेस्ट निकाला हुआ है सात सौ रुपये पहले ही हमें पता था, ठीक है, और ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड हमारा माइनस करके ही आ गया जो हमारी कॉस्ट है, तो ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड आ गई क्योंकि कम इंटरेस्ट है, क्योंकि कम इंटरेस्ट है। अब हमें तीस जून को बेटा क्या मिला था, इंटरेस्ट मिला था, वो अमाउंट हमने निकाला हुआ है बाय बैंक अकाउंट, और ये हमें इंटरेस्ट कितना मिला था जी, हमारे पिछले अकाउंट से देख लेते हैं हम लोग, one zero five zero, one zero five zero का आपको इंटरेस्ट मिला, ठीक है जी। फिर अगली ट्रांजैक्शन कब है हमारी, तीस नवंबर को, जब हमने बेची है by bank account, by bank account. अब यहां पर आपने बेटा दस हजार की नॉमिनल वैल्यू वालों को बेचा, आपका इंटरेस्ट कितना था जी, इंटरेस्ट तो फिक्स ही है, वो तो फेस वैल्यू पे निकलते टू नाइनटी टू। आपने बेटा बेचे तेरह हजार रुपए में, आपने बेचे तेरह हजार रुपए में है, आपके पास तेरह हजार रुपए आ रहे हैं। जब एक्स इंटरेस्ट था तो आपके पास तेरह हजार रुपए भी आए और टू नाइनटी टू अलग से भी मिला। एक्स इंटरेस्ट में क्या तेरह हजार रुपए तो मिले ही, टू नाइनटी टू इंटरेस्ट मिल लिया। कम इंटरेस्ट का मतलब क्या, तेरह हजार में बेटा इंटरेस्ट है, तो यहाँ जो वैल्यू आएगी वो तेरह हजार माइनस टू नाइनटी टू हो गई ना, कि भाई इन्वेस्टमेंट के नाम के कितने मिले, one two seven zero eight, investment के नाम के कितने मिले, 12708 जी, ठीक है ना। तो ये हमारे पास वैल्यू डल गई जो कि हमारे पास आई बेटा तेरह हजार माइनस टू नाइन्टी टू, क्योंकि इसके अंदर ही इंटरेस्ट जुड़ा हुआ। यही मैंने आपको पहले एक एग्जांपल में सिखाया था, वहां तो लिखा नहीं था हमने कुछ, वो सिर्फ मैंने आपको एग्जांपल समझा रहा था, पर इस क्वेश्चन से आपको क्लैरिटी हो जाएगी। एक्स इंटरेस्ट का मतलब है interest over and above the transaction है, अलग से दे रहे हो, अलग से मिल रहा है। कम इंटरेस्ट का मतलब है कि उसके अंदर ही आपके पास जुड़ा हुआ, उसके अंदर ही इंक्लूडेड है, ठीक है। और फिर जब आपने बेटा ये बेचा है तो आपका इस पे क्या निकल के आएगा, प्रॉफिट लॉस निकल के आएगा। तो प्रॉफिट लॉस कैसे निकालेंगे बेटा, उसका हम वर्किंग नोट यहाँ पे बना लेते हैं, प्रॉफिट ऑब्लिक लॉस का। तो वो कैसे बनता है, कॉस्ट ऑफ investment सोल्ड। तो भाई आपकी कॉस्ट कितनी थी, ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड थी तीन सौ डिबेंचर्स की, तो आपने जो सौ बेचे उसकी कॉस्ट कितनी हुई, तो twenty seven three hundred divided by तीन सौ इंटू सौ, नाइन्टी वन हंड्रेड। और आपने सेल कितने में करी बेटा, वन टू सेवन जीरो एट में, तो आपके पास प्रॉफिट हो गया, ज़्यादा में बेचा ना आपने, थ्री सिक्स जीरो एट का, थ्री सिक्स जीरो एट का आपको क्या हो गया जी, प्रॉफिट हो गया। और ये प्रॉफिट आपके पास कहाँ चले जाना है, ये प्रॉफिट हमारा चला जाएगा पीएनएल में। देखिए प्रॉफिट है चाहे लॉस है, that has to be transfer to PNL. तो यहाँ पे सिंपली आ जाएगा to PNL account profit on sale three six zero eight, three six zero eight. फिर बेटा थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आपको इंटरेस्ट मिलेगा बाय बैंक जो बाकी पे है, और वो कितना था हमारा सात सौ रुपये। और फिर हमारा क्लोज होगा अकाउंट, तो बाय बैलेंस कैरी डाउन आ जाएगा। अभी क्या है, मेरा बेस क्वेश्चन है आपको कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए, तो मैंने एक ही परचेज की और एक ही सेल की ट्रांजैक्शन ली है ताकि आपको वो समझ आ जाए। आगे क्वेश्चंस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर्स में जब जाएंगे। अभी तो मेरे को आपको कॉन्सेप्ट बिल्ड कराना है भाई, अल्टीमेटली आपका एक्स इंटरेस्ट से क्या फर्क पड़ता है, कम इंटरेस्ट से क्या फर्क पड़ता है। अभी तो सिर्फ ये दो चीज़ें बताइए, अभी हम आगे जाके सीखेंगे कुछ खर्चे वगैरह भी जब आते हैं तो उनसे क्या फर्क पड़ता है, ठीक है ना। तो धीरे धीरे चीज़ें करेंगे ना हम तो अपने पास। तो अभी हमने सिर्फ एक्स और कम को लेके समझा और उससे आपने फर्क देखा कि जो पड़ता है।
three zero nine zero eight. तो ये हमारे पास बेटा आ गया बीस हज़ार, ये आया three zero nine zero eight minus one two seven zero eight, तो ये वाली वैल्यू आ गई एटीन टू हंड्रेड। ये आपकी इसकी क्या है, आप चेक भी करेंगे, कॉस्ट है जो बचे हुए ट्वेंटी थाउजेंड की कॉस्ट है, जो बचे हुए ट्वेंटी थाउजेंड की कॉस्ट बनती है वो इतनी ही बनती है। यूनिटरी मेथड के हिसाब से भी आप चेक कर सकते हो। ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड तीन सौ की थी तो दो सौ की कितनी हुई, ठीक है ना। और इंटरेस्ट वाले का तो बेटा हमेशा सेम ही आना है, क्योंकि इंटरेस्ट तो निकला ही फेस वैल्यू पे था, उसका उससे कोई रिलेशन नहीं है कि एक्स है कि कम है। इंटरेस्ट अकाउंट का, इंटरेस्ट अकाउंट बेटा आपके पास सेम ही आना है जो पहले केस में भी था one three four two. Interest account में तो कोई फर्क नहीं है ना, तो वो ट्रांसफर हो जाएगा to PNL account balancing figure that is on thirty first of December, ठीक है ना। तो ये हमारे पास इंटरेस्ट अकाउंट आपके पास क्लोज हो जाना है, वो अल्टीमेटली उसमें कोई फर्क नहीं है। ये हमारा बैलेंस निकला एक बैलेंसिंग फिगर, ये आया बैलेंस कैरी डाउन जो है, तो इंटरेस्ट अकाउंट पीएनएल में चला गया और बाकी एज इट इज जो बैलेंस निकल के आ गया आपके पास। देखिए जरा, मैंने अभी आपको बेटा इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर आपको कॉन्सेप्ट समझाया ultimately what exactly is investment. So हमने बात करी थी भाई investment क्या होती है, तो investment वो एसेट्स है which are held for the purpose of earning income. जब तक आपके पास पड़ा है बेसिकली मान लीजिए शेयर्स खरीदते तो डिविडेंड है, आपके पास डिबेंचर बॉन्ड है तो इंटरेस्ट है, investment प्रॉपर्टी का मतलब है लैंड बिल्डिंग तो रेंटल इनकम आ रही है, या फिर कैपिटल एप्रिसिएशन जैसे investment प्रॉपर्टी में जो आती है लैंड बिल्डिंग के आप लंबे समय के लिए अपना रखेंगे तो बढ़ेगी वैल्यू, ठीक है ना। तो वो चीज़ आपके पास आ गई। देन हमने अपने बात की थी कि क्लासिफिकेशन जो वैसे ए एस थर्टीन के हिसाब से हम on the base of period of holding करते हैं, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, उसके बारे में बताया और उसमें वैल्यूएशन का क्राइटेरिया था जो इन क्वेश्चन में हम आगे जाके अप्लाई करवाना शुरू करूंगा, जो मार्केट वैल्यू देगा बताएगा शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है। तो ये बताया था कि जो शॉर्ट टर्म होती है उसका होता है सिंपली लोअर ऑफ कॉस्ट और मार्केट वैल्यू। भाई नुकसान अगर होना है क्योंकि एक साल से कम है तो वो उसको प्रोवाइड फॉर कर लो, फायदे को कभी मत रिकॉर्ड करो। और अगर लॉन्ग टर्म है तो कॉस्ट पे दिखाओ, क्योंकि आपने लंबे समय के लिए रखना है, तो अगर मार्केट में वैल्यू कम भी होगी तो कोई दिक्कत नहीं, नुकसान मत हो, अनलेस परमानेंट नेचर का ही डिक्लाइन ना हो। मतलब अगर पूरा ही है कि भाई ये तो अब कम होगी, जो वैल्यू है रहेगी रहेगी, तो नुकसान बुक करो, ठीक है। फिर मैंने आपको फिक्स इनकम और वेरिएबल इनकम के बारे में बात करी। अभी हम फिक्स इनकम वेरिएबल सिक्योरिटीज ही चल रहे हैं, जिसमें हमने अपने पास बात करी कि डिबेंचर बॉन्ड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज उन पर फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। तो वहां पर जब खरीद रहे हो तो एंट्री क्या आ रही है, बेच रहे हो, आपके पास वो एंट्रीज की बात करी और उससे मैंने लेजर अकाउंट बनवाया जिसमें हमारा थ्री कॉर्नर बन रहा होता है, जिसमें nominal is only for reference, interest और अमाउंट, इंटरेस्ट और अमाउंट बेसिकली क्या है, इन्वेस्टमेंट अकाउंट, वो इकट्ठे बन रहे। और उसके अंदर दो चीजें सीखी, एक्स इंटरेस्ट है कम इंटरेस्ट। एक्स का मतलब क्या है, जो ट्रांजेक्शन प्राइस है इंटरेस्ट उसके अलावा है, और कम का मतलब क्या बेटा, उसी के अंदर जुड़ा हुआ है, तो उससे फर्क सीखा, ठीक है। इंटरेस्ट हमेशा किस पे कैलकुलेट होगा बेटा, फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होगा। बस ये चीजें आपके पास कराई है। इसी से रिलेटेड अभी आपको क्वेश्चन जो वन है उसके अभी दो ही पार्ट्स कराए हैं, अभी आगे मैंने बढ़ना है, सो डोंट वरी, आगे अभी मैंने बढ़ाना है आपको, तो वो तो हम धीरे धीरे अपने पास आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चंस अपने पास करते चलेंगे, ठीक है ना। वो अभी कॉन्सेप्ट अपने पास और बढ़ेगा। तो इस लेक्चर के अंदर मैंने आपको इतनी ही चीजें सिखाई स्टूडेंट, होपफुली ये वाला आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगली बार भी होमवर्क में भी कुछ नहीं है, जो कराया सिर्फ उसे ही पढ़ना है एक बार, अलग से कोई होमवर्क का क्वेश्चन नहीं है। सो जो आपको दो एक केस कराए इसी को अपने पास जरूर देखना student. Take care and bye bye.